डंडा राज जब आता है ना, इकोनॉमी भी ऊपर जाती है, मुल्क के हालात भी ठीक होते हैं।
पैरेलल चीज़ होती है जब भी आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आता है।
केमिस्ट्री में मेरी सप्ली आ गई।
लाइफ के चैलेंजेस को कैसे लेता है मुनीब?
जब सारा आती हैं तो मैं उसको बोलता हूँ भाभी आ गई भाभी।
तो भाई दस साल में आपने भी तो चीज़ें चेंज की हैं।
आपके साथ नॉमिनेटेड हूँ, मेरे इससे बड़ा कोई अवार्ड नहीं है। कोई मुझे सबसे ज़्यादा जानता है ना तो वो मेरी माँ है या मेरे बाप।
जहाँ हम देखते हैं कि ब्रेकअप परसेंटेज बहुत बढ़ रही है,
चार चीज़ें ये आपने अगर करनी है तो आपकी शादी का।
इसमें आपको बड़ा दिल चाहिए होता
लड़े में और लड़के सो गए और फिर भी लड़ाई चल रही है।
है। हाँ, तो कंट्रोल कैसे करते हैं आप?
तो रात को तीन बजे उस औरत ने सिंगापुरियन राइस बनाए, चिकन मंचूरियन बनाया।
उन्होंने पक्का है, मैं भी कमाता हूँ वो भी कमाती है, तो हम हाफ हाफ कर लेंगे।
मैं कहीं से भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं हूँ।
लेकिन इतना अपने आप को मारना नहीं चाहिए क्योंकि कोई भी छोटी सी फिर वो चीज़ हिट करती है।
किसी भी चीज़ से दुनिया में दिल नहीं लगाना चाहिए। मतलब पहले ब्लास्ट के बाद एमन बाहर आई है, फौरन भागती हुई, अमल का है।
हाँ,
बूम।
आज के प्रोग्राम में मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो मेहमान हैं वो ख़ुद इतना बोलेंगे कि आज मैं मेहमान बन जाऊंगी। तो इसलिए जब कॉम्बिनेशन हो गुड लुक्स, वाइब्रेंसी, पॉजिटिविटी और बाअदब, बातमीज़, तो बात होती है हम सब के Muneeb Butt की। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? ठीक हैं?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ। Talks That Matter आपके सामने हाजिर है और हम आज सिर्फ वो बातें कर रहे हैं जो वाकई मैटर करती हैं।
माशाअल्लाह।
शेख सादी ने कहा था कि आप तालीम जब हासिल करते हैं तो तालीम हासिल करके आप वो आप बात करना तो सीख जाते हैं, लेकिन बात कितनी करनी है, कब ख़त्म करनी है, कहाँ करनी है और कहाँ चुप रहना है, ये तालीम नहीं सिखाती।
हम्म हम्म जी बिल्कुल।
आपका क्या ख्याल है?
<clears throat> जी बिल्कुल, सेकंड करूँगा मैं आपकी बात को। आ, अगर आप देखें तो अल्लाह ताला ने आपको कान दो और ज़बान एक दी है।
हम्म, हाँ, हम्म,
इसका मतलब कि सुनो ज़्यादा और बोलो कम। तो बोलना जो है बहुत सोच समझ के चाहिए और अक्सर जो लोगों की ज़िंदगी में मुश्किलात आती हैं उनकी उसका रीज़न ही जो है वो ज़बान होती है।
ज़ुबान होती,
बहुत सारी चीज़ें जब मैं यूनिवर्सिटी में था तो मुझे सिखाई गई थी कि it's not about what you say, it's about how you say.
How you से, बिल्कुल,
एक बहुत सख्त बात भी बहुत नरमी से समझाई जा सकती है और एक बहुत नॉर्मल सी बात भी ना बोलने की वजह से ख़राब हो सकती है।
हाँ। लेकिन मुझे जब गुस्सा आता है ना तो फिर आपकी जो ज़बान है, ज़बान और दिमाग एक इक्वेशन पे नहीं आते।
हम्म हम्म तभी तो देखिए गुस्सा हराम है। जब गुस्सा आता है तो सबसे पहले सबसे जो एक कोई भी इंटेलिजेंट इंसान होगा ना या कोई भी समझदार आदमी होगा, जब गुस्सा आएगा ना तो वो कोशिश करेगा मैं ना बोलूँ या खुद खामोश हो जाऊँ या थोड़ी देर के लिए उस सिचुएशन से निकल जाऊँ।
हम्म, हाँ,
उसके बाद क्या होता है कि गुस्सा थोड़ी देर बाद नीचे आता नीचे आता नीचे आता है तो फिर आपको आपके सेंसेस बहाल होना शुरू होते हैं।
तो कंट्रोल कैसे करते हैं आप? गुस्सा तो ऑब्वियसली इंसान है, आपको आता होगा।
गुस्सा
तो
यार मैं आपको वैसे ऑनेस्टली क्या बताऊँ, या आप मेरी बेगम से भी फ़ोन करके पूछ लें, मुझे बहुत कम गुस्सा आता है, मतलब बहुत बहुत कम गुस्सा आता है, आता ही नहीं है। लेकिन जब कभी आता है ना तो फिर आ, वो भी कोई पाँच सात आठ मिनट का होता है, that's it. Because I think कि थोड़ा सा आ, अपने माइंड को ना कंट्रोल इंसान को करना चाहिए। जो जिस इंसान के कंट्रोल में इमोशंस नहीं होते ना, तो फिर वो बहुत वनरेबल हो जाता है। इमोशंस को आपको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। तो ये कि जब मैं कभी गुस्सा आ रहा होता है किसी बात के ऊपर या किसी चीज़ के ऊपर या किसी स्टेट में मैं हूँ, किसी सिचुएशन में गुस्सा आ गया, तो थोड़ी देर के लिए राह फ़रार इख्तियार कर लीजिए और उसके बाद फिर कंटिन्यू करें।
अक्सर लोगों को अपने इमोशंस पे कंट्रोल जो है ना, या अपने दिल पर कंट्रोल, वो बहुत देर बाद आता है, बड़ी कोई ठोकरें खाकर।
हाँ। हम्म।
सो आप इस एज में ये बात करते हैं कि ये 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 मैजिक कैसे हुआ है?
हम्म हम्म। यार मैजिक आई थिंक ये बाय बर्थ थी भाई, बाय बर्थ तो खैर नहीं है। सत्रह अठारह साल तक तो मैं तो पागल था दिमाग से, मतलब बहुत सत्रह अठारह साल तक तो वाकई कह सकते हैं कि गुस्सा मेरे कंट्रोल में नहीं था, क्योंकि मैंने जितनी, अगर अभी मैं, मैं गंजा भी नहीं होता इस वजह से, मेरे हर जगह पे ऐसे आपको लगेगा मैं गजनी हूँ <laughs> इतने निशान होंगे इधर उधर इधर। सो बहुत बहुत लड़ाइयाँ, बहुत झगड़े स्कूल में। जब मैं आपको बताऊँ, सेकंड ईयर जब बच्चा निकल रहे होते हैं कॉलेज से स्टूडेंट्स, तो फेयरवेल पार्टी होती है, तो फर्स्ट ईयर वाले सेकंड ईयर वालों को एक फेयरवेल देते हैं। उसमें क्या होता है कि जो कॉलेज के कुछ नामवर शख्सियात होती हैं उनको टाइटल दिया जाता है। मेरा कॉलेज में टाइटल ही ये था कि तू छुट्टी के बाद मिल, मेरा टाइटल था ये। टोटल चार पांच लोगों को पूरी जो बैच था सेकंड ईयर का, टू हंड्रेड टू फिफ्टी स्टूडेंट्स में से चार पांच को टाइटल मिला था, उसमें एक मैं था। मेरा टाइटल ही ये था कि तू छुट्टी के बाद मिल, क्योंकि ये मेरा डायलॉग होता था। तो मैं इतना मुझे गुस्सा आता था। लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता मेच्योरिटी आती है इंसान के अंदर, इंसान ग्रूम होता है, यूनिवर्सिटी बहुत सिखाती है। अब यूनिवर्सिटी में ये सीन था कि गुस्सा किया तो बाहर। कल ही बल्कि मैं उसको बिनाल बिनाल के जो हस्बैंड है एहसन, हम जुल्फ मेरे, कल ही मैं उनको ये बात बता रहा था कि यार यूनिवर्सिटी आके ना, यूनिवर्सिटी में जाके बिल्कुल लड़ाइयाँ ख़त्म हो गई थी। क्यों? क्योंकि यूनिवर्सिटी का एक ही रूल था, जो बच्चा लड़ेगा वो सस्पेंड नहीं करते थे, टर्मिनेट टर्मिनेट। तो अगर आपने दो सेमेस्टर पढ़े हुए हैं, तीन सेमेस्टर आपने पढ़े हुए हैं और फिर आप जो है वो टर्मिनेट हो जाते हैं यूनिवर्सिटी से, यूनिवर्सिटी आपको एक्सपेल कर देती है, तो आपके वो डेढ़ साल ख़त्म, ज़ाया, और कोई दूसरी यूनिवर्सिटी आपको लेती भी नहीं है।
गए। तो इसका मतलब है प्रेशर टैक्टिक्स जो होती हैं वो कहीं कहीं ठीक होती हैं, डंडा ठीक होता है कहीं कहीं, नहीं?
हम लोगों के लिए एज अ कॉम, हम सब के लिए भाई डंडा ही ज़रूरी है। हम वो लोग हैं जो डंडे के बगैर कोई काम नहीं कर सकते, हम चलते ही डंडे के ऊपर है।
हाँ।
जब भी आप, अब क्या सियासी बात हो जाएगी, जब भी डंडा आता है ना यहाँ पे, इकोनॉमी भी ऊपर जाती है, मुल्क के हालात भी ठीक होते हैं, सब कुछ अच्छा होना शुरू हो जाता है।
हम्म।
डंडा राज ही चलता है यहाँ पे
तो आपके फेवरेट जो एक्टर हैं और आपके मोस्ट फेवरेट जो है मुनीब, वो कह रहे हैं कि डंडा राज होना चाहिए।
जी। डंडा राज, आई डोंट सपोर्ट डंडा राज, आई सपोर्ट डेमोक्रेसी, बट ये कि एक एक फैक्चुअल चीज़ है, आपके सामने फिगर्स हैं।
हाँ हाँ,
जब जब मुल्क में डंडा आता है ना तो चीज़ें बेहतर हो जाती हैं। तो हम चलते ही उससे यार, हम चलते ही उससे।
बेहतर हो जाते हैं।
डेमोक्रेसी के अंदर क्या है कि आपने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है तो एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे, आपको छः लोगों से बात करनी पड़ेगी, इससे भी, उससे भी, इससे भी, एक नहीं मान रहा, फलाना नहीं मान रहा। डंडे में आपको एक बंदे से बात करनी है, you just have to talk to that one person, that's it. That is easy ना comparatively, rather than talking to six other people.
अच्छा, हम गुस्से की बात कर रहे थे। आपको गुस्सा, मैंने आपके बारे में जितनी चीज़ें मैंने देखी हैं, आपको बोलते हुए देखा है, आपने कहा मुझे बचपन में मैं बहुत शरारती था और मुझे बड़ी पिटाइयाँ भी हुई हैं। तो ये लड़ाइयाँ सारी उस चीज़ का हिस्सा हैं।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। मैं इतना शरारती था कि आ, क्या मैं बताऊं, कल कल तो खैर बताता हूँ, एहसन से ही मेरी, एहसन मेरा बड़ा बेस्ट फ्रेंड है ना, तो क्योंकि इमन नाल वो साथ हो जाती है तो हम लोग साथ ही बैठे होते हैं, तो यूजुअली हम साथ ही होते हैं। तो कल यही यही वाली बात मैं उससे भी कर रहा था, मैंने ऐसी बात की, मैंने बोला यार वालिद से किसने मार खाई होती है? कह रहा है मुनीब मैंने। मैंने उससे पूछा, मैंने तुमने कितनी दफ़ा तुम्हें तेरे अब्बू ने मारा है? कह रहा है मारा है मेरे अब्बू ने बहुत। मैंने कितनी दफ़ा? कह रहा है तीन से चार दफ़ा। मैंने कितने सालों में? कह रहा है नहीं अभी तक तीन से चार दफ़ा। मैंने गुड, मैं हफ्ते में तीन से चार दफ़ा पिटता था <laughs> अपने कॉलेज के टाइम पे, क्योंकि मेरी इतनी कंप्लेंट्स होती थी, इतनी कंप्लेंट्स होती थी कि अब्बा भी मेरे सोचते थे यार ये क्या मतलब, ये क्या है यार।
हाँ। हम्म। अच्छा मुनीब, अब्बा ने जो प्रोफेशन अब्बा का था, आपने पहले से सोचा हुआ था कि अब्बा को उनके बिजनेस में हेल्प करनी है, उनका बिजनेस बढ़ाना है, या पहले से सोचा था कि नहीं वो छोटा भाई करेगा, मैं जो है ना, मैंने तो एक्टर बनना है?
जी नहीं, मैं आपको बताता हूँ, मेरा हमेशा से ख्वाब था मुझे पुलिस फोर्स ज्वाइन करनी थी, ठीक है। आ, लेकिन सेकंड ईयर तक जब जी जी मुझे मेरा हमेशा से था कि यार I want to be a cop और अ सोल्जर।
पुलिस फोर्स?
शुरू शुरू में था कि फ़ौज में जाएंगे, क्योंकि हम आ, कैसे मैं बताऊँ, हम लोग जैसे मतलब हमारी फैमिली है ना, तो मेरे जितने भी कज़न्स वगैरह सब बैठते थे कुछ तो यार फ़ौजी बनना है, फ़ौजी बनना है, फ़ौजी बनना है।
हाँ।
माशाल्लाह मेरे जो ताया के दो बेटे हैं, दोनों ने ट्राई किया, उनका नहीं हुआ, फेल हो गए। और उसके बाद फिर मैंने ट्राई ट्राई नहीं किया ना, क्योंकि मुझे पता लग गया था कि हाँ ये ये बहुत ही मुश्किल चीज़ है, मतलब है, करते हैं लोग, लेकिन हम अपने आप को बंदा एनालाइज करता है ना, अपना एनालिसिस करके मैंने बोला यार ये रहने ही देता हूँ, टाइम वेस्ट हो जाएगा मेरा और उनका भी, जो मेरा पेपर लेंगे।
हाँ। हम्म।
<laughs> तो फिर मैंने बोला अच्छा नहीं पुलिस फोर्स ज्वाइन करता हूँ। अच्छा पुलिस फोर्स करने के लिए अब एक पुलिस फोर्स है जो सब इंस्पेक्टर आप भर्ती होते हैं, उसमें आप एंटर करके चले जाते हैं, उसमें आप एस पी एस ऑफिसर होते हैं, सिंध पुलिस सर्विस, उसमें आप एस एस पी तक जा सकते हैं, सब इंस्पेक्टर भर्ती होते हैं, sub inspector then inspector S H O D S P, वो वाली थाने वाला जो टिपिकल थाना वाला जो स्टेप्स होते हैं।
हम्म। फिर आगे, हाँ। हम्म।
दूसरा होता है सी एस एस करके, उसमें आप sixteen grade A S P officer लगते हैं, then you got promoted, then you get promoted to S P S S P, then आप आई जी तक जाते हैं।
हाँ, but and ठीक है।
वो कमीशन ऑफिसर होता है P S P, police service Pakistan. तो मैंने बोला मैं पी एस पी ऑफिसर बनूंगा, तो यही ख्वाब था दिल में।
हाँ।
और फर्स्ट ईयर में माशाल्लाह मेरी ये केमिस्ट्री में मेरी सप्ली आ गई, हाँ कंपार्ट जिसको कहते हैं ना, एक पेपर मेरा रुक गया और सी एस एस मुझे करना था।
सब लिया। हम्म।
तो मैंने बोला बॉस यहाँ भी टाइम वेस्ट हो जाएगा, <laughs> इतनी पढ़ाई करनी है उसके लिए, सी एस एस के लिए इतनी पढ़ाई करनी होती है।
हम्म। पढ़ाई भी नहीं हो सकती, सी एस एस पी। हाँ।
और उस वक्त गाइडेंस भी नहीं थी प्रॉपर, अब तो खैर बहुत ज़्यादा हो गई है, उस वक्त इतनी कोई गाइडेंस नहीं थी कि यार क्या करना है कैसे करना है। तो फिर मैंने सोचा कि यार ये भी बहुत ही मुश्किल लग रहा है, तो फिर रहने दो, फिर ड्रामों में ही कोई कैरेक्टर कर लेंगे पुलिस वाले का।
तो वो, <laughs> वो आपको जो डेस्टिनी होती है ना, वो कहीं ना कहीं से आपको ले आती है।
तो <laughs> वो कर भी लिया मैंने फिर। हाँ फिर अब मैं आपको बताऊं सेकेंड ईयर के, हाँ सेकेंड ईयर मेरा कंप्लीट हो गया था और I had to decide at that point of time कि यार what I have to do now.
हम्म।
करियर मुझे अपना सेलेक्ट करना था।
अच्छा मुझे ये बताएं, आप उन बच्चों में से थे जो ये कहते हैं कि नहीं जी ये जो पेरेंट्स का प्रोफेशन है उनके फुटस्टेप्स को तो फॉलो करना ही नहीं है?
हम्म। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। मेरा हमेशा से सेकंड ऑप्शन वही था।
नहीं था? सेकंड ऑप्शन।
<laughs> सेकंड ऑप्शन वही था।
<laughs>
अल्लाह ना करे अगर एक्टिंग में मैंने मैंने सोचा हुआ था कि यार अच्छा अ, अगर ये जो मीडिया वाला करियर है अगर इसके अंदर जो है वो मुझे सक्सेस नहीं मिलती या दो साल तीन साल चार साल बाद कुछ नई चीज़ें नहीं बनती तो फिर डेफिनेटली एक फादर का एक रनिंग बिजनेस है, उसको जा चला जाऊंगा, ज्वाइन कर लूँगा जाके, कुछ भी करना नहीं है, वो सुबह दस बजे उठना है, जाके बैठ जाने ऑफिस के अंदर, वो शुरू है अगले दिन से, वो तो कभी भी आप कर सकते थे ना।
हम्म हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये था मेरे पास प्लान बी। I think इसी वजह से आ, मैं डरा हुआ नहीं था। लोग क्या होते हैं यूजुअली, लोग क्या करते हैं कि लोग जब कोई भी करियर परस्यू करते हैं ना तो एक सबकॉन्शियस माइंड में एक थोड़े से डरे हुए होते हैं कि यार अगर नहीं चला तो क्या होगा, व्हाट्स प्लान बी।
हम्म हाँ।
तो मेरे पास ये एक अच्छा ऑप्शन था कि प्लान बी मौजूद था। सो मेरा दिमाग हमेशा से क्लियर था।
अच्छा मुनीब, हर चीज़ का प्लान भी रखते हो, ये नहीं होगा तो ये हो जाएगा, ये नहीं होगा तो ये हो
रखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
हाँ।
It's a very smart thing कि अगर आप एक काम करने जा रहे हैं, प्लान ए तो आपके पास है, प्लान बी भी होना चाहिए, प्लान सी भी होना चाहिए। बस उसका रीज़न ये है कि आपके पास ऑप्शंस खुल जाते हैं, फिर आपको मजबूरी में कोई काम नहीं करना पड़ता।
हम्म हम्म
जैसे हमारी इंडस्ट्री में भी अब अगर आप आपको कोई प्रोजेक्ट ऑफर होता है तो आप अब ऐसा है कि हम खुशी से करें, ऐसा ना हो कि यार मुझे करना ही है, मेरी मजबूरी है क्योंकि मेरा घर चलता है उससे, मेरा ब्रेड एंड बटर है, अगर मैं ड्रामा नहीं करूँगा तो मेरे घर में आ, मतलब फाइनेंशियल क्राइसिस होंगे।
हम्म
इस तरह नहीं होना चाहिए। आपका हमेशा प्लान बी प्लान सी आपको मौजूद होना चाहिए, फिर आप अपनी मर्जी का काम करोगे।
तो कुछ कोई ऐसी चीज़ है जो पैरेलल लेके चलते हैं कि मीडिया तो ये है ही है, लेकिन अगर मेरा दिल नहीं चाहा, मुझे कोई स्क्रिप्ट पसंद नहीं आया, मैंने दो ड्रामे नहीं किए, तीन ड्रामे नहीं किए, या एक साल तक कुछ नहीं किया।
जी हाँ, मैंने नहीं किया था। ट्वेंटी टू थाउजेंड नाइनटीन यारियाँ के बाद मैंने डेढ़ साल तक कोई ड्रामा नहीं किया था।
हम्म
हाँ, उसके बाद मैंने 2019 में जब हम लोग आए थे वापस, हम
तो लालच आती है कभी स्क्रिप्ट ऐसा आ जाए जो आपके मयार का ना हो या आपको मज़ा ना आ रहा हो उस चीज़ में, लेकिन आपको ऑफर जो पैसे होते हैं।
हम्म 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 पैसे बहुत अच्छे मिल रहे हैं।
हाँ।
आती हैं बहुत सारी ऑफर्स ऐसी आती हैं जिसके अंदर स्क्रिप्ट या कोई कुछ इश्यूज होते हैं और पैसे बहुत ज़्यादा होते हैं, बट ये कि नहीं, मैं नहीं करता उसको क्योंकि मैं और दूसरी जगहों से भी फंड्स जनरेट कर लेता हूँ। सो मेरा जो प्राइम, जिसको आप कहते हैं ना कि आपकी प्राइमरी जॉब सिर्फ एक्टिंग ही नहीं है, I have other things as well going on.
हम्म हम्म तो ये पैरेलल चीज़ होती है जब भी आपके अंदर ये कॉन्फिडेंस आता है।
जाहिर सी बात है 2019 जब भी आपको बता रहा था, यारियाँ के बाद मैंने डेढ़ साल तक मुझे कोई ड्रामा मैं नहीं समझ में आता था।
हाँ। हाँ।
मतलब मुझे स्क्रिप्ट आया, अच्छा दो तीन ड्रामे उसमें बीच में ऐसे भी हैं जो फिर मैंने रिग्रेट भी किया कि यार ये मुझे नहीं छोड़ना चाहिए था। और फिर उसके बाद जिस एक्टर ने वो किए, दोस्त है मेरा, उसको उस पर अवार्ड भी मिला और माशाल्लाह बहुत अच्छा वो ड्रामा चला।
तो बाद में फिर रिग्रेट हुआ, लेकिन मुझे लगता है कि अल्लाह ताला ने हर किसी के नसीब में कुछ ना कुछ रखा हुआ होता है, क्योंकि वो एक्टर मुझसे काफ़ी टाइम से पहले से काम कर रहा था और उसको उसके करियर में मुझे लगता है कि मुझसे ज़्यादा उसको ज़रूरत थी एक ऐसा किरदार करने की, तो उसने किया और अल्लाह ने फिर उसको बहुत इज्जत दी और I am I am very happy for him.
बिल्कुल सही बात। और ये आपकी बात सुन के मुझे लग रहा है कि आपका जो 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 स्पिरिचुअल कनेक्शन है ना वो बड़ा स्ट्रांग है, क्योंकि इस तरह की बात आम तौर पर लोग नहीं करते, या तो वो छोटी बात कर देते हैं कि वो मैंने छोड़ा तो उन्होंने किया तो टाइप सीन।
Hmm
मैं इसी तरह से यहाँ एक्सेप्ट करना चाहूँगी, आपने किया, कहा तुम, आपको पता है एक बहुत ही अच्छा आजकल टॉक शो चल रहा है जो कि मुझे उस चैनल ने आ, कहा कि आप कर लें, और मैंने कहा नहीं जी ये तो पैसे बहुत कम हैं, तो ये मैं आऊँगी कराची से बाहर जाके मुझे जो भी सारी, और वो मैंने सोचा कि ठीक है नहीं करी नहीं करी।
hmm hmm
उसके बाद वो इस वक्त इतना शदीद पॉपुलर शो है कि मैं कभी सोचती हूँ, और फिर मेरे समझ में आया कि यार अल्लाह ताला ने इसके नसीब को ऐसे करना था।
hmm जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही।
तो तो ये जो ये जो कनेक्शन होता है, ये जो ट्रस्ट होता है अल्लाह ताला पे कि सिर्फ मेरा नहीं है और लोगों का हिस्सा भी है, इसमें आपको बड़ा दिल चाहिए होता है।
जी जी मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब मैंने अपना करियर स्टार्ट किया था ना, जब मैं इंडस्ट्री में आया था, एक वाक़या मैं आपको आपसे शेयर करता हूँ, पहली दफ़ा मैं ये वाक़या शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, हुआ यूँ कि I was struggling, और ये बात होगी तकरीबन कोई आज से आठ दस साल पुरानी। तो uh, अच्छा उस वक्त क्या था, क्योंकि मेरे फैमिली मेरी फैमिली में से कोई भी जो है वो मीडिया से रिलेटेड नहीं था, सारे बिजनेस करने वाले लोग थे। तो होता क्या था कि कहीं से वो होता ना, आप अंधेरे में बैठे हो तो आप क्या कहते हैं वो चिराग का सहारा, क्या कहते हैं चिराग का सहारा,
टनल क्या एंड में आपको एक लाइट छोटी सी नजर आती है तो आप पकड़ लेते हैं।
हाँ, डूबते को तिनके का सहारा, दो मिस, मिसालें में मिक्स कर रहा था।
हाँ हाँ
तो क्या होता है कि अंधेरे में अगर आपको कहीं से भी हल्की सी रोशनी आती है ना तो आप उस तरफ भागते हो।
हाँ।
तो इसी तरह हुआ, एक स्टेज प्ले हो रहा था और किसी ने मुझे पता नहीं, मेरे शायद ताया ने मुझे भेजा वहाँ पे कि तुम वहाँ जाओ और डायरेक्टर को बोलो फलाने फलाने बंदे के रेफरेंस से मैं आया हूँ और आप मुझे काम दें।
हाँ।
थिएटर हो रहा था स्टेज, तो कमर्शियल जो स्टेज प्ले होते हैं वो वाले।
हाँ। हाँ।
तो मैं गया और ऑडिटोरियम मुझे याद है, शान से ऑडिटोरियम के अंदर वो लोग अपना कह रहे थे, रिहर्सल्स हो रही थी।
हाँ।
और अच्छा ये कनेक्ट मैं आपको कराता हूँ कि अभी रिसेंटली क्या हुआ। तो क्या हुआ, मैं उसी शान से ऑडिटोरियम के अंदर गया, वहाँ पे सारे एक्टर्स बैठे हुए थे, जितने भी हमारे कमर्शियल थिएटर के एक्टर हैं, जिसमें शकील Siddiqui साहब थे, सिकंदर सनम मरहूम साहब थे और काफ़ी सारे सीनियर एक्टर्स बैठे हुए थे।
हम्म हम्म
तो सब बैठे हुए थे कुर्सियों के ऊपर। तो मैं गया, मैंने बोला जी मुझे फुरकान हैदर साहब से मिलना है, डायरेक्टर साहब से। तो उन्होंने बोला हाँ वो अभी बिज़ी हैं, आप बैठें। मैं कुर्सी पे बैठा, एक लड़का आया, उसने बोला बॉस कुर्सी खाली कर दें, वो एक्टर्स को बैठना है। तो मैंने बोला अच्छा भाई मैं कर देता हूँ खाली।
हाँ।
मैं उठ गया उस कुर्सी से, वो कुर्सी लेके चला गया। मैं फिर पाँच दस पंद्रह मिनट हुए तो मैं घास पे बैठ गया नीचे ग्रास पे। तो वही लड़का सबको एक्टर्स को पानी पिला रहा था, उसके पास एक दो ग्लास बचेगा। तो मैंने उससे बोला इशारा करके कि यार मुझे भी प्यास लग रही है, मुझे भी पानी पिला दें।
पानी।
उसने बोला यार ये एक्टर्स का है, आपको पीना है ना, वो सामने वो जो सिक्योरिटी गार्ड बैठा हुआ है ना उसके साथ कूलर लगा हुआ है, आप वहाँ से जाके पी के आ जाओ।
अच्छा, मैंने बोला ओके, कुर्सी भी ले ली, मतलब फुल बेइज्जती। उसके बाद पानी भी नहीं पिलाया, कहा एक्टर्स का पानी उधर से जाके पियो गार्ड का। गाड़ी की चाबी मैंने जेब में थी, मैंने निकाली, मैं बोला भाई अस्सलाम वालेकुम, मुझे ये काम ही नहीं करना, इज्जत से बढ़कर कुछ नहीं होता। आराम से मैं गाड़ी में बैठा, गाड़ी में बैठ के मैं घर आ गया। मुझे थोड़ा अफसोस हुआ, थोड़ा सा मैं रोया, थोड़ा मुझे फील हुआ, एम्बेरसमेंट हुई मुझे बहुत ज़्यादा। तो उसके बाद फिर मेरे फादर ने समझाया कि भाई ये सब it's part of game, struggle तो हर बंदे की होती है और इसी में इसमें बुरा क्या है।
लाए। हाँ। हाँ।
और आप यकीन करें कि पिछले कोई दो हफ्ते पहले उसी शानज़े ऑडिटोरियम में I was invited by district commissioner central to give a speech on media and role of media and democracy to the C S S students जो कि तैयारी कर रहे हैं सी एस एस की, उसी ऑडिटोरियम में।
Oh my can you imagine this?
अभी दो हफ्ते पहले D C district commissioner central Taha Saleem he invited me.
ये so you didn't give up.
तो ये होता है लाइफ,
आपको किसी भी हाल में गिव अप नहीं करना चाहिए।
गिव अप नहीं करना चाहिए।
आपको पता नहीं है कि आप कौन से कहाँ किस तरह से पहुँचा देना।
ये ये देखें, ये जब इतने सारे इवेंट्स हुए होते हैं ना, मुझे लगता है कि जो जैसे बहुत सारे हमारे एक्टर्स हैं, और कोई बुरी बात नहीं है उसके अंदर, जो कि आते हैं और अल्लाह ताला उनको एकदम जो है वो एक एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देता है और वो इस्टेब्लिश हो जाते हैं।
अल्लाह ताला।
और कुछ एक्टर्स ऐसे हैं जो कि बहुत पीछे से स्टार्ट करते हैं, बहुत नीचे से नीचे लेवल से स्टार्ट करते हैं और फिर step by step step by step step by step ऊपर आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो मुझे लगता है कि जैसे हम लोग हैं, हम लोग स्टेप बाय स्टेप ऊपर आए हैं, तो हमें मुझे लगता है कि मुझे जो जो मेरे फेलियर्स हैं लाइफ के, वो मुझे बहुत ज़रूरी और बहुत अच्छे लगते हैं अब।
हम्म। हम्म।
इसीलिए मैं शर्माता नहीं हूँ। मैंने अभी सब बता दिया आपको, मेरी मैं केमिस्ट्री में फेल हो गया था फर्स्ट ईयर के अंदर। यूजुअली यूजुअली लोग, बताता हूँ आपको, यूजुअली लोग क्या करते हैं, अपने फेलियर्स छुपाते हैं, but I don't hide them, क्योंकि आई थिंक कि ये फेलियर्स बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि जब आप कामयाब होते हैं ना तो आपको कामयाबी की असल वर्थ उसी वक्त पता चलती है कि जब आप फेल हुए हुए हों।
कैसे लेते हैं, कैसे लेते हैं फेलियर्स को?
जब आप फेल ही नहीं हुए ज़िंदगी में, सक्सेस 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 देखी है, तो उसमें फिर आपको जो असल कीमत होती है ना, उसकी वर्थ जो होती है, वो नहीं आपको समझ में आती कि यार ये कितनी मतलब कि कीमती चीज़ है जो आज अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत दी है, या मैं निकलता हूँ मुझे चार लोग पहचानते हैं।
वैल्यू कर सकते हैं आप।
एक वक्त था कि चार लोग बात भी नहीं करते होंगे, मतलब वो भी मुझे टाइम मुझे याद है कि अगर हम जैसे जब हम नॉर्मल ऑर्डनरी होते ना कि मीडिया में काम नहीं करते थे, शादी में जाते थे, बैठे हुए जी कोई आ भी नहीं रहा, पूछने भी नहीं आ रहा।
हम्म। तो
और अब जो है वो माशाअल्लाह जो वो अंकल जिनको हम जानते भी नहीं है कि मेरे अब्बू के दोस्त के दोस्त के दोस्त, यार वो मुनीब को ज़रूर लेकर आना, मैं तो बहुत हमारा बच्चा है, बच्चा है। अच्छा ओके थैंक यू
हाँ, हाँ, वो तो प्रिविलेज्ड अम्मा अब्बा के साथ है ना, तो उनकी लाइफ डिफरेंट है। अब वो शायद स्कूल जाने के लिए जिस तरह से आप जाते थे, हमारे बच्चे उस तरह से लाइफ नहीं होती उनकी।
जी बिल्कुल।
हमने जितनी स्ट्रगल की, हम आ, मुझे याद है कि मेरे घर में कोई एसी नहीं था और आज चीज़ें डिफरेंट है मेरे बच्चों के लिए।
हम्म
तो वो कैसे कंट्रोल करेंगे?
कंट्रोल करेंगे बिल्कुल अ, इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस हमारा इसी वजह से एक हम स्कूल में जब अमल का एडमिशन हो रहा था तो एक एक स्कूल है बहुत मशहूर, तो वहाँ पे हम गए और उन अच्छा हमने 3-4 स्कूल शॉर्टलिस्ट किए हुए थे, तो तीनों चारों में हमने जाके अमल का एडमिशन फॉर्म फिल किया और हमने उसकी सारी वो चीज़ें करवाई। तो माँ बाप पेरेंट्स का वो इंटरव्यू करते हैं, तो एक बहुत मशहूर स्कूल की जो प्रिंसिपल थी उन्होंने इंटरव्यू में बोला कि आपकी बेटी को हमें सबसे बड़ा चैलेंज आपकी बेटी के साथ हमें ये होगा कि उसकी नज़र में वो, क्योंकि वो छोटी है, 4 साल की है और हर ब-, हर बंदा उसको जानता है, हर बंदा उसके साथ आके मिलता है, उसके साथ पिक्चर्स लेता है, तो उस सेलिब्रिटी किड है, तो उसका माइंड क्लियर करना हमारा सबसे बड़ा चैलेंज होगा कि हम उसको कैसे समझाएंगे कि बेटा आप बच्ची हो और आपके माँ बाप से आपका मतलब कि वो अलग हैं, आप जो हो आपको पढ़ना है, आपको कुछ बनना है, अपने पाँव पे खड़ा होना है।
सेलिब्रिटी किड है।
तो ये हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज होगा कि हम उसको उस फेज़ में से निकालें।
हाँ।
और बड़ी अच्छी उन्होंने बात की और अब वाकई ऐसा हो गया है कि अमल को अगर हम कहीं मॉल वगैरह या लेके जाते हैं तो अब लोग तो प्यार करते हैं ना, हम, हम तो इस चीज़ को समझते हैं कि यार उनका प्यार है, वो आ, उसको लाइक करते हैं, उसको पसंद करते हैं, तो वो आके उससे मिलते हैं।
हम्म। पूछते हैं।
लेकिन वो छोटी बच्ची जो है ना 4 साल की, वो अब इरिटेट होती है, क्योंकि अब क्या है कि यहाँ जो आंटियाँ हैं अब आती हैं, अरे मेरा बेटा अमल यो कैसी हो, हम्म।
हम्म।
अब वो अपनी तरफ से तो वो प्यार कर रही है, लेकिन अमल जो है वो इरिटेट हो जाती है कि यार ये क्या क्या कर रही है।
हाँ।
वो ख़वातीन उनका प्यार है, आंटियाँ होती हैं, और ये इतनी समझती है ना कि यार वो बच्ची है, उससे भी तो वो क्या उसका होगा, लेकिन ये कि बस देख लेते हैं तरीके से।
हाँ। हाँ। मैंने कभी तस्वीरें और इस तरह की चीज़ नहीं हुई हुई है, लेकिन अब मैं सोचती हूँ कि नहीं, मुझे शुरू से लगानी चाहिए थी इनकी तस्वीरें भी और इनको दिखाना चाहिए था, ताकि इनकी ये जो झिझक है, क्योंकि एक वो एक फासला है, उन्हें मेरी लाइफ का उस तरह से नहीं पता चल सकता।
हम्म हम्म हाँ,
जिस अगर मैं मूवी पे जाऊँ तो उनको प्रॉब्लम ये है, मैं खाने पे जाऊँ तो उन्हें प्रॉब्लम ये है कि वो वो जगहों पे नहीं जा सकते जहाँ वो जाना चाहते हैं, वहाँ मैं मुझे मास्क पहन के बैठना।
लोग जगह पे नहीं, शरीफ बच्चे ना आपके, हमारे तो माशाल्लाह से मेरी जो भांजी है उसकी जो टीचर है उन्होंने मेरी बहन को कंप्लेन की कि भाई ये आपकी भांजी जो है ये अपने स्कूल की जो वो छोटी सी 6-7 साल की, बोली muneeb butt की भांजी हूँ मैं।
हाँ।
<laughs> मैंने बोला, मेरी बहन ने मुझे हंसते हुए बताया कि भाईजान इसकी जो है वो स्कूल से कंप्लेन आई है, तुम्हारा नाम लेती है कि मेरे देखा है मेरे जो मामू है ना उनका ड्रामा चल रहा है, कलंदर ड्रामा चल रहा है ना, वो मेरे मामू हैं। <laughs>
नाकामी जब आती है तो उस पर किस तरह मोर्न करते हैं, किस तरह अफसोस करते हैं उसको, किस तरह उस
हम्म। अफसोस नहीं करते, अफसोस बिल्कुल भी नहीं करता, क्योंकि मुझे लगता है कि कामयाबी अ, हमारे इंसान के जो हाथ में है ना वो है मेहनत और कोशिश करना।
लेकिन दुख भी ज़िंदगी का हिस्सा है, ऐसा नहीं कह सकते आप कि आप दुखी होते नहीं हैं।
यार है, बिल्कुल होता है, वक्ती तौर के ऊपर होता है। और ये बड़ी ज़बरदस्त मैंने बात कहीं पे सुनी थी कि जब भी आपको ऐसा लगे कि आप आ, नाकाम हो रहे हैं या आपको फेलियर्स आप फेस कर रहे हैं या कुछ भी आपको नाशुक्रा, ये जो नाकामी और ये सब जो सैडनेस होती है ना, ये नाशुक्रापन की ही एक ब्रांच समझ लें आप इसको। तो हमेशा ये सोचो कि आप आए क्या थे, इंडस्ट्री में। अगर आज फॉर एग्जांपल मुझ जब कोई ड्रामे की मेरी बात और मुझे वो नहीं मिले, किसी दूसरे एक्टर को मिल जाए, तो मैं ये सोचता हूँ कि यार आज से मैं पीछे चला जाऊँ 2013-14 में, तो मैं क्या था, मैं क्या कैरेक्टर्स कर रहा था, मैं एक हीरोइन के भाई के मामू के सास के एक छोट मतलब कोई कितना दूर का।
हम्म। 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 वो पहले जो तुमने मुझे रोल बताया था कौन सा था? रिश्ते वाले।
हाँ मैं बताता था, मैं बताता हूँ आपको।
यार बड़े मजे की चीज़ है ये, प्लीज सुने।
एक ड्रामा मुझे मिला 2013-14 की बात है, I was struggling at that time, और मुझे उन्होंने बुलाया यार आ जाओ, मैं आ गया। अच्छा, ड्रामे का नाम था बड़ी आपा, उसमें सारा खान थी, नुमान सर थे, नुमान एजाज साहब, और सवेरा जी थी, सवेरा नदीम। उस ड्रामे में एक कोई फिफ्टींथ या सिक्सटींथ एपिसोड के अंदर सारा का रिश्ता आता है, ठीक है, एक सीन है उस रिश्ते के अंदर, जिस लड़के का रिश्ता आया है मैं वो भी नहीं हूँ, मैं उसका भाई हूँ, और मेरा सिर्फ एक डायलॉग है, जब सारा आती हैं तो मैं उसको बोलता हूँ भाभी आ गई, भाभी, भाभी आ गई, भाभी, बस ये ये मेरा उसके अंदर पूरे सीरियल के अंदर पार्ट था।
हम्म। ठीक है। हम्म।
और <laughs> सिर्फ इतना सा मैंने उनको बोला था भाभी आ गई, भाभी, भाभी, एक सीन किया था मैंने उसके अंदर, that's it. और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का मैं बड़ा शुक्रिया अदा करता हूँ, अल्लाह ताला का बड़ा करम हुआ कि 2019 में जो अवार्ड्स हुए, हम अवार्ड्स अमेरिका में ह्यूस्टन में, मैं उसमें बेस्ट एक्टर कैटेगरी में नॉमिनेटेड था विद नुमान एजाज सर, नुमान एजाज साहब।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
और मैंने ये जाके नोमी भाई को ये बात ख़ास तौर पे, नोमी भाई बैठे हुए थे तो मैं उनके पास गया, उनके नीचे घुटनों में बैठा, मैं सर आपको शायद याद भी नहीं होगा कि ये आपका एक ड्रामा आया था बड़ी आपा, और उस ड्रामे के अंदर मैंने एक सीन किया था, और आज अल्लाह ताला का करम है कि मैं आपके साथ नॉमिनेटेड हूँ। मेरे, मुझे मेरे लिए इससे बड़ा कोई अवार्ड नहीं है कि मैं आज आपके साथ नॉमिनेट हुआ हूँ। बस मुझे अवार्ड भी नहीं ना मिले, मेरे लिए यही सबसे बड़ा अवार्ड।
सो मुनीब, अब अगर दूसरी लाइफ हो समझें और आपको ये चॉइस दी जाए कि भाई एक आपने ड्रामा करना और ओवरनाइट आप हिट हो जाएंगे और लड़कियां और लड़के पागल हो जाएंगे आपके पीछे।
लड़के
हाँ मतलब मशहूर हो जाएंगे।
लड़के ना हो भाई।
हाँ मशहूर <laughs> मशहूर हो जाएंगे।
<laughs> अच्छा जी जी
और एक चॉइस ये है कि फिर वही दस साल स्ट्रगल करनी है, एक छोटा सा रोल करना है, फिर आगे आना है, फिर तो दोनों में से कौन सा रास्ता चूज करेंगे आप?
यार डेफिनेटली देखें, अगर मैं आपको ये बात बोलूँगा ना कि मैं ये चूज़ करूँगा कि मैं दस साल स्ट्रगल करूँ ये वो ये, तो ये एक किताबी बात है, ठीक है।
हाँ।
Let's be very practical. कोई भी इंसान मतलब एज अ ह्यूमन अगर आप देखें, इंसान का एक नेचर होता है, कौन चाहेगा अगर ऑप्शन है मेरे पास कि मैं एक ओवरनाइट स्टार बन सकता हूँ, अगर मेरे पास एक ऑप्शन अवेलेबल है तो डेफिनेटली प्रैक्टिकली अगर आप देखें तो उसी ऑप्शन पे जाएगा कि यार कौन दस साल मेहनत करे भाई, ये तो हम लोगों ने, ये तो हमने की क्योंकि हमारे पास ऑप्शन नहीं था।
हाँ। हम्म। फौरन। हाँ।
अगर या कोई ऑप्शन अगर अवेलेबल होता तो why not.
But don't you think आप इस कामयाबी को ज़्यादा एंजॉय करते हैं, अपने ऊपर फख्र करते हैं?
एंजॉय ज़्यादा किया, देखें एंजॉय ज़्यादा किया, ये ये जितनी भी बातें हैं ना, अगर मैं ये फेसबुक के स्टेटस पे लगाऊंगा नीचे बहुत लाइक्स आएंगे, ठीक है, ये सारी <laughs> बात जो है ना, लेकिन अगर आप प्रैक्टिकल होके सोचेंगे, प्रैक्टिकल होके, तो ज़ाहिर सी बात है हर बंदा सोचेगा कि यार अच्छा फॉर एग्जांपल मैं आपको एक आ, मिसाल देता हूँ।
<laughs> अच्छा। हाँ। हाँ। हम्म।
अगर फॉर एग्जांपल मैं एक प्रॉपर्टी परचेज़ करता हूँ, मेरे पास एक ऑप्शन है कि मैं एक लाख रुपए की चीज़ एक करोड़ में बेच सकता हूँ, और दूसरा ऑप्शन मेरे पास है कि मैं एक लाख रुपए की चीज़ दो में बेचूँ, दो से फिर चार पे करूँ, चार से फिर आठ पे करूँ।
हम्म। हम्म।
आप क्या करोगे?
हम्म।
आप एक लाख की चीज़ एक करोड़ में फ़ौरन डील करोगे।
ये तो है।
स्मार्टनेस है ना, ये प्रैक्टिकल बात है।
ये तो है। हाँ। हाँ।
लोग अभी मैं आपको बोलूँ यहाँ पे नहीं मैं काम करूँगा, मैं तो चाहता हूँ मैं स्ट्रगल करता, मैं ये सब किताबी बात है, हर बंदा ये करेगा।
किताबें बात। And how do you take depression? कैसे, किस तरह से डिप्रेस तो होते होंगे ना भाई?
यार डिप्रेशन एक बिल्कुल बहुत एक तल्ख हकीकत है जो कि बहुत सारे लोगों में होती है।
हाँ।
इसमें अगर मैं ये बोलूँ कि नहीं नहीं डिप्रेशन जैसी तो कोई चीज़ ही नहीं है, गलत बात है, होती है।
हम्म। हम्म।
हर इंसान की ज़िंदगी एक जैसी नहीं होती। हम देख रहे होते हैं किसी को अपनी नज़र से, हम सोच रहे होते हैं कि यार देखो कितना खुश है यार, ये तो इसके तो मज़े हैं, इसकी तो बस तो हर चीज़ इसके पास अवेलेबल है, लेकिन अंदर दिमाग में क्या चल रहा है ये सिर्फ वही इंसान जानता है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो हर इंसान की अपने इश्यूज़ होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बड़ा करम है कि अभी तक अल्लाह ताला ने ऐसे मुझे रखा हुआ है कि डिप्रेशन अभी तक मुझे नहीं, कभी भी किसी पॉइंट पे भी अभी तक नहीं हुआ।
हाँ। डिप्रेशन का मतलब मेरा ये नहीं है कि कोई आप बहुत एक लंबे फेज से गुजरे हों, लेकिन ये तो लाइफ का हिस्सा है कि आप कभी बहुत खुश फील करते हैं, कभी आप बड़ा लो होते हैं, नहीं दिल चाहता।
या मैं आपको बताऊँ मैं आपको बात बताऊँ, जब भी मैं लो फील कर रहा होता हूँ ना, तो मैं सिर्फ अपने अम्मी अब्बू जो मेरे हैं उनके पास चला जाता हूँ, उनसे बैठ के बातें करता हूँ।
हम्म। हम्म।
अब्बू से ख़ास तौर पे मेरी बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, दोस्ती भी है, उनसे बातें करता हूँ, शेयर करता हूँ उनसे बातें।
हम्म। हम्म।
माँ बाप जो होते हैं ना, वो आपके वो आपके सबसे बेस्ट फ्रेंड्स होते हैं।
हाँ। हाँ।
I think कि अपनी अ, अगर दुनिया में कोई मुझे सबसे ज़्यादा जानता है ना, तो वो मेरी माँ है या मेरे बाप है, क्योंकि उन्होंने हमें पैदा किया।
बिल्कुल सही। हाँ।
तो कभी भी कोई भी इस तरह का कोई इशू होता है या कोई भी परेशानी होती है, मैं डायरेक्ट सरेंडर कर देता हूँ। घर पे ऊपर चला जाता हूँ। अब भी अब्बू का जो रूम है वो पेंट हाउस हमने बनाया अभी, तो इस वजह से कह रहा हूँ ऊपर चला जाता हूँ।
अच्छा।
तो जब भी कुछ होता है तो डायरेक्ट अम्मी अब्बू के पास जाके बैठ जाता हूँ, बता देता हूँ, या उनको मेरी शक्ल देख के पता लग जाता है कि इसके साथ कोई मसला हुआ है, खुद ही पूछ लेते हैं क्या हुआ है बता दे, बता देता हूँ।
अच्छा, जैसे अशफाक अहमद ने एक दफ़ा कहा था कि तकब्बुर जो होता है ना, गरूर जब आप में आता है, आप कुछ मैं मैं जब आती है, तो वो इंसान का सबसे बड़ा प्रेशर होता है।
हम्म हम्म।
आप में आती है कभी-कभी मैं?
जो लोग हमें माशाल्लाह इज़्ज़त देते हैं या सब कुछ करते हैं, इनको तो हम ज़ाहिरी नज़र आते हैं ना, हमारी प्रेजेंस, हमारी प्रोफाइल नज़र आती है।
हम्म। हाँ।
हम असल में क्या हैं और हम कहाँ से मतलब अल-, क्या कितना हमने क्या कुछ किया हुआ है ज़िंदगी के अंदर, या हमने कितने गुनाह, ये सब हम जानते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे इसीलिए मुझे गुरूर नहीं होता, क्योंकि जो लोग इज़्ज़त दे रहे हैं तो अल्लाह ताला इज़्ज़त दिलवा रहा है, ये तो अल्लाह ताला दिलवा रहा है, वरना हम इस काबिल नहीं हैं।
हम्म।
मेरे कोई ऐसे, मैं अपने आप को ये नहीं बोलूँगा कि यार कि मैं कोई बहुत मेरे अच्छे अमाल हैं इसलिए देखो मेरे साथ ये हुआ।
हम्म। हम्म।
यार ये एक दफ़ा ज़िंदगी में काम मैंने सिर्फ किया था, एक दफ़ा, जिसको आप कहते हैं ना कि आप अपनी सेलिब्रिटी स्टेटस यूज़ करते हैं, यूज़ करते हैं।
हाँ, हाँ। अपनी यूज़ कर, ये ये मैं पूछ रही हूँ कि
सिर्फ एक दफ़ा मैंने ये काम किया था लाइफ में, एक दफ़ा ये मैंने किया था 2019 के अंदर। और अच्छा उस टाइम पे ना तीन ड्रामे मेरे एक साथ back to back super duper hit हुए थे। कोई चांद रंग बहुत बड़ा हिट हुआ था, बांदी बहुत बड़ा हिट था, कैसा नसीबा बहुत बड़ा हिट था, यारियाँ मतलब ट्रेंड किया था, चारों back to back hit projects हुए थे।
हाँ। हम्म।
और एक दफ़ा ये मैंने किया था जब ईद का दिन था, बकरा ईद का, दूसरे, दूसरा दिन था, ईद का पहला या दूसरा दिन था, और अब्बू की मेरी ना तबीयत ख़राब हुई थोड़ी सी, तो वो उनको थोड़े से चक्कर आए, तो मैं, हम अपनी पप्पू के घर थे, दावत चल रही थी, तो मैं अपने वालिद को साथ बिठा के मैं निजी हॉस्पिटल लेके गया। बहुत मशहूर हॉस्पिटल है, नाम नहीं बताऊंगा।
हम्म।
मैं उस हॉस्पिटल में लेके गया, very very big very famous hospital.
हाँ।
उन्होंने बिठाया फादर को और मैं भी साथ बैठा हुआ था, मैंने मास्क लगाया हुआ था। मैं देख रहा हूँ वो करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, फलाना टेस्ट कर लो, ये टेस्ट कर लो, ये टेस्ट कर लो, ये टेस्ट करा दो। मुझे समझ आ रहा था कि they are making money out of it और ट्रीटमेंट नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद पंद्रह मिनट हो गए, बीस मिनट हो गए, वो उसी कंडीशन में फादर जो है वो बेड पे हैं, मैं साथ बैठा हुआ हूँ।
हम्म।
मैंने दो दफ़ा डॉक्टर, मैंने उधर बोला, मैंने मास्क लगाया हुआ था उस वक्त तक।
हाँ। हम्म।
डॉक्टर आए, मैंने डॉक्टर से बोला, मैंने डॉक्टर साहब my father is sitting on the bed and he is suffering from this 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 thing, आप उनको देख तो लें।
हम्म।
कह रहे हैं और आपने इतनी देर से उनको बिठाया हुआ है, आपको ट्रीटमेंट नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे। तो उसने बड़ा रूडली ना जवाब दिया कि भाई क्या हो गया, देख तो रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो ले जाओ ना यार, ले जाओ, क्या मसला है, इस तरह उसने दिया।
हम्म। हम्म।
मैंने बोला यार ये तो मतलब एक तो आप एक डॉक्टर एथिक्स होते हैं कि आप कभी भी पेशेंट की फैमिली से अगर आप कभी बात करते हैं तो आपको एक एक मेंटेन करना होता है डिसिप्लिन, क्योंकि हम परेशान भी हैं ना, हमारे फादर को वो चीज़ें हो रही हैं।
सही। तरीके से, हाँ। हम्म।
उसने मुझे बोला ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है तो ले जाओ ना उठा के, ऐसे उसने बोला ले जाओ उठा के। मैंने उतारा मास्क ऐसे करके, मैंने निकाला फ़ोन, मैंने वीडियो नहीं बनाई उसकी, मैंने निकाला फ़ोन, मैंने जिस हॉस्पिटल में अभी आप यहाँ जिस हॉस्पिटल में आप जॉब करते हैं ना, मैं उसके मालिक को फ़ोन करूँगा, I know him directly, मैं किसी का एहसान नहीं लेता कभी ज़िंदगी में, ना मैं किसी को फेवर्स लेता हूँ, लेकिन अब आपने जो बदतमीज़ी की है ना, I am gonna call your owner, owner of this hospital, I know him personally.
हम्म।
उसको मैंने फ़ोन निकाला, मैंने जो डॉक्टर साहब जो उसके मालिक थे उनको मैं किसी रेफरेंस से जानता था, मैंने फ़ोन निकाला, उनका नंबर डायल वायल करने लगा थोड़ा सा। मैंने जब मैं मास्क उतारा, मैंने शोर भी किया उसको, यार आपको तमीज़ नहीं है, नहीं है। तो फिर वो पूरा हॉस्पिटल का स्टाफ आ गया, जमा हो गया। फिर वो उसने डॉक्टर ने माफ़ी की और सिर्फ एक टैबलेट थी जो ज़बान के नीचे रखनी थी, जो मेरे अब्बू फाइव मिनट्स में वहाँ से फ्री होकर जा सकते थे। डेढ़ घंटा उन्होंने लगाया और तकरीबन फिफ्टी फिफ्टी फाइव थाउजेंड का बिल बनाया टेस्ट का, और बोला अब जाओ।
हम्म।
तो वहाँ फिर मैंने यूज़ किया था ये, लेकिन उसके बाद कभी नहीं किया
हाँ, तो इसलिए कभी-कभी इंसान को ये यूज़ करना पड़ता है, लेकिन फिर दिमाग में ही आता है कि ऐसा तो नहीं है कि, कि अब जैसे मैं अगर कहीं होटल पे हूँ और मैं नीचे जाऊँ तो आपको पता है कितनी डिस्टर्बेंस होती है जब आप जाके नाश्ता करते हैं तो वो नाश्ता तो वहीं रह जाता है, वो
कहीं जगह। हम्म। अच्छा, लोग समझते नहीं है ना असल में, लोगों का भी प्यार होता है, लोग आते हैं खाने के बीच में आ जाते हैं।
तस्वीर खिंचवा लें। हाँ, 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 हाँ। अब रात को आप शूट से वापस आए हुए हैं, आपका मूड ख़राब है, आप किस हुलिये में हैं, सो मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं ऊपर, तो जब वो ये नहीं करती तो मैं कहती हूँ अच्छा मैं ये बोल रही हूँ, तो अच्छा, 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 अच्छा,
मैं अगर कोई <laughs> यार मैं तो मैं आपको बात बताऊं, कोई खाना खाते हुए अगर कोई तस्वीर खिंचवाने आता है ना, तो मैं या तो मैं खाना खा रहा होता हूँ तो मैं अब सिचुएशन देखते हैं कि यार अगर कोई बच्ची आई हुई है, कोई छोटी है जो नहीं समझती इन सब चीज़ों को कि यार अब कोई खाना खा रहा है, तो मैं बोला चलो बेटा कोई बात नहीं, आप ले लो, आप ले लो।
हाँ, I know.
और कई कबार तो ऐसा भी हुआ है कि अब बिरयानी खा रहे हैं, मैं हाथ में चम्मच है और यूँ हूँ मैं, पिक्चर यूँ आ रही है मेरी।
हाँ। हाँ, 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 हाँ।
<laughs> <laughs> लोग आ जाते हैं, प्यार है।
लोग आ जाते हैं, राइट। अच्छा, सेविंग कैसे करते हैं? क्योंकि अ, ये मुझे मालूम है कि भाई ये बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, ये अपनी सही जगह पे पैसा लगाते होंगे, सेव कैसे करते हैं और फिर मनी कितना मैटर करता है आपके लिए लाइफ में?
सेविंग्स बहुत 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 ज़रूरी हैं हर इंसान को। मुझे लगता है कि अगर आप सौ रुपये कमा रहे हैं ना, तो अपने खर्चे आप फोर्टी फिफ्टी से ऊपर ना लेके जाओ।
मेरी बात सुनें, आप घर के बड़े हैं, सबसे बड़े बेटे हैं, ठीक है?
जी जी।
फिर बे बेगम माशाअल्लाह 2 बच्चियाँ, न्यूली एडिशन है एक और ये इन सारी चीज़ों के साथ-साथ फिर आप एक आपको अपना स्टेटस, आपके you know कपड़े और ये वो जो हमारी ज़रूरियात होती हैं क्योंकि हमारा काम ऐसा है, तो इन सब चीज़ों के साथ कैसे सेविंग कर लेते हैं?
हम्म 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 हम्म। सेविंग्स बताता हूँ आपको, ये तो मैं आपको बता रहा था कि अगर आप हंड्रेड रुपीज़ कमा रहे हैं तो आप कोशिश ये करो कि आप फोर्टी फिफ्टी या सिक्सटी रुपीज़ से अपना ऊपर ना लेके जाओ एक्सपेंस, कट योर एक्सपेंसेस, नीचे लेकर आओ।
हुँ।
बहुत लेविश लाइफ गुजारने की ज़रूरत नहीं है, अपनी चादर देख के पाँव फैलाओ। सौ रुपये कमा रहे हो, पचास साठ रुपये पे ख़त्म करो। Thirty forty percent of your entire earnings per month should be in your savings account.
हुँ।
क्यों? उससे क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि अल्लाह ना करे कभी आपके ऊपर कोई मुसीबत आ जाए, कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो सेविंग्स जो होती है ना वो बहुत काम आती हैं।
हुँ। किस तरह?
कि cut your expenses, increase your income.
नहीं, एक्सपेंस क्या मतलब आप बिजली का बिल देख लें, आप करंट सिचुएशन तो देखें, ग्रोसरी कम कर लेते हो, मतलब कहते हो यार 2 रोट हाँ।
नहीं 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 नहीं, देखिए मैं आपको बताता हूँ, आप एक हद तक अपने एक्सपेंसेस कट कर सकते हैं। या फिर फॉर एग्जांपल जैसे बिजली का बिल आ गया, यूँ आ गया। अब लास्ट मंथ जो हमारा बिजली का बिल था वो इस मतलब पूरे जब से हम रह रहे हैं उस घर में उसका सबसे ज़्यादा उसका बिजली का बिल था।
हुँ।
और वो देख के मैं, मेरी आंखें एकदम यूँ हो गई थी कि यार इतना बिजली का बिल, मतलब इतना बहुत हैवी अमाउंट था बिल।
सबके हालात हैं। हाँ। हुँ।
आ, फिर ये कि अब जैसा भी है मैं उसको चेंज नहीं कर सकता ना, और महंगाई को भी मैं तो नीचे नहीं कर सकता, तो मैं क्या कर सकता हूँ?
हाँ। सही।
आई I suggest कि increase your income. Increase your income का मतलब ये कि अपनी जो आप पैसे कमा रहे हो उसमें और सोर्सेज शामिल करो, डिफरेंट सोर्सेज ऑफ इनकम शामिल करो।
हुँ।
मेरा जो असिस्टेंट है उसने मुझे एक दफ़ा मुझे बोला तीन चार महीने पहले कि भाई मेरा जो है वो गुजारा नहीं होता। मैंने बोला कितने में गुजारा होता है? कह रहा है भाई मेरा इतने में गुजारा होता है। मैंने बोला आज से तेरी सैलरी उतनी है।
हुँ।
फिर पिछले महीने उसने बोला भाई अब मेरा उसमें भी गुजारा नहीं हो रहा। तो मैंने उसको एक बात समझाई, मैंने बोला देखो अगर तुम रिलाई करोगे ना एक इनकम के ऊपर तो क्या होगा, क्योंकि इन्फ्लेशन जो है वो डे बाय डे इंक्रीज हो रही है और ये अभी से नहीं हमेशा से हो रही है और ये आगे भी होगी।
हुँ। हुँ। हुँ।
अपनी सोर्स ऑफ इनकम एक और बनाओ। फिर मैंने उसको एडवाइस दी, मैंने देखो तुम्हारे पास बाइक है, तुम्हारे पास लाइसेंस है, हमारी शूट मैं महीने में बीस बाईस दिन से ज़्यादा काम नहीं करता, ऑफ होता है।
हुँ।
मैंने बोला तुम जब ऑफ हो तो तुम बाइकिया चलाओ या तुम कोई ऐसी एक्टिविटी करो जिससे तुम्हारी इनकम एक्स्ट्रा मनी जनरेट हो।
इंक्रीज़ हो जाए, ठीक है।
हमेशा एक इनकम की सोर्स नहीं रखो। और मैंने अपनी ज़िंदगी में भी यही इस चीज़ को एग्जीक्यूट किया कि अगर सिर्फ मैं ड्रामा कर रहा हूँ तो मैं सिर्फ ड्रामा नहीं कर रहा, मैं उसके अलावा मेरा मेरा यूट्यूब चैनल भी है जो अल्लाह ताला का करम है बहुत अच्छा चल रहा है।
हुँ। हुँ। यूट्यूब चैनल। हुँ।
उसके अलावा मेरा एक आउटडोर एडवर्टाइजिंग एजेंसी की है जिसमें बिल बोर्ड्स का मेरा काम है। अच्छा, उसके अलावा एक हमने परफ्यूम भी लॉन्च किया था लेकिन वो चला नहीं, कोई बात नहीं। आ, उसके अलावा मेरा जो घर का बिजनेस है, हमारा एलसीडी जो हम बनाते हैं, टीवी बनाते हैं, उसकी हमारी फैक्ट्री है, वो अब्बू और भाई मेरे देखते हैं।
हम्म, हम्म। तो तीन चार चीज़ें।
तो हमारे पास तीन चार चीज़ें।
लेकिन इसके बावजूद अगर ये तो बिल्कुल आपने बहुत अच्छा हल दिया कि आप इंक्रीज़ करें, एक्स्ट्रा जनरेट कुछ करें अपना अमाउंट, लेकिन इसके अलावा अगर किसी के पास ये वो नहीं है तो जो कंजूसी करते हैं कभी?
हम्म नहीं नहीं, कंजूसी नहीं। और एक और मैं आपको इसमें बात बताऊं, आप अपनी लाइफ में अगर आप कोई चीज़ अचीव नहीं कर पा रहे ना, ना अचीव करने के आपके पास दस हज़ार एक्सक्यूज़ेज होंगे, ये हमेशा है।
हाँ। हम्म।
आप बोलोगे यार मुझ पर जिम्मेदारियाँ हैं, मेरा ये है, मेरा वो है, फलाना, एक्सक्यूज़ेज आपके पास बहुत होंगे।
हम्म।
लेकिन अगर आपने आपने सोच लिया ना कि यार नहीं, मैंने इसके होते हुए भी मैंने करना है, ये सारी चीज़ होती है दिमाग से।
हम्म।
अगर माइंड आपका स्ट्रांग है और माइंड आपका कहता है कि नहीं उठ, मेहनत कर, बरकत और रहमत अल्लाह अल्लाह ताला का काम है।
हम्म।
लेकिन अगर आप एफर्ट ही नहीं करो, अब फॉर एग्जांपल एक अभी मैंने घर पे एक ऑर्डर किया दो तीन दिन पहले, तो एक रात में जो है वो ढाई तीन बजे के टाइम पे एक ख़ातून होम शेफ़ थी, उनसे ऑर्डर किया।
हम्म।
तो होम शेफ़, अब आप देखें, रात को तीन बजे मैंने ऑर्डर किया, उन्होंने अच्छा एक एप्लीकेशन है उसके थ्रू उन्होंने फिर बोला, हम डायरेक्ट मैसेज किया तो उन्होंने बोला आप एक काम करें कि क्योंकि राइडर जो है वो एक घंटा लेगा, मेरा घर आपके घर से ना पाँच मिनट की ड्राइव पे, तो मैं अपने हस्बैंड को भेज देती हूँ खाना लेके।
हाँ, हाँ, रात। हम्म। हाँ। हाँ।
तो रात को तीन बजे उस औरत ने सिंगापुरियन राइस बनाए, चिकन मंचूरियन बनाया, चाउमीन बनाया।
उन्होंने पकाया।
एमन को खाना था, मुझे नहीं खाना था।
हाँ। <laughs>
<laughs> लोग समझे कि मैं खाता हूँ, ये एमन को होती है रात में क्रेविंग्स।
हाँ।
तो उसने वो खाना मंगाया, उस औरत ने इतना अच्छा खाना बना के पूरा डब्बे में पैक करके उसका हस्बैंड देने के लिए आया रात को तीन बजे, ठीक है।
हम्म।
उसके बच्चों ने स्कूल भी जाना होगा सुबह सात बजे, किया ना उसने एफर्ट किया, तो उसका बिल था।
हाँ।
फिर मैंने अपनी तरफ से भी उसको थोड़ा सा कि यार वो मोटिवेट हो, कुछ कर दिया अच्छा सा।
हाँ, हाँ।
लेकिन अब आप ये देखें, कर किया ना, लोग करते हैं यार, एफर्ट करना पड़ता है।
बट सही सही कह रहे हैं, there is no excuse.
No excuse यार, नो एक्सक्यूज।
कोई हिम्मत में और काम करने में कोई एक्सक्यूज़ नहीं है।
हिम्मत करें भाई, हिम्मत करें, हिम्मत करें। हम्म हम्म हम्म
मायूसी इस वक्त बहुत फैली हुई है, आप उन्हें कैसे करेज देना चाहेंगे? मतलब कि यार ठीक है, हर बंदा बाहर जाना अफोर्ड नहीं कर सकता, हर इंसान मुल्क छोड़ना अफोर्ड नहीं।
हम्म। आज आज हमारा ड्राइवर जो है वो मुझे बोलता कि भाई मैं तो जा रहा हूँ दुबई। मैंने अच्छा क्यों?
हाँ।
कह रहा भाई काम छोड़ रहा हूँ मैं पहली तारीख से और मैं दुबई जाऊँगा, मैं दुबई में काम करूँगा जाके। मैं बोला बेटा तू क्या करेगा वहाँ पे?
हाँ।
कह रहा है बस मैं काम ढूंढूंगा। फिर मैंने उसको समझाया, मैंने उसको बोला देख तुम्हारा वीज़ा जो है थर्टी फाइव थाउजेंड का तुम्हारा वीज़ा है, अराउंड हंड्रेड थाउजेंड तुम्हारा टिकट है, तुम जाओगे पैसे कितने लेके जा रहे हो साथ?
हम्म।
कह रहा है वन थाउजेंड दिरहम, विच इज़ लाइक उसके लिए वो बहुत अच्छा अमाउंट है, उसने किसी से बेचारा पकड़ेगा लेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने बोला यार देख टोटल कैलकुलेशन करना तो, तो दो से ढाई लाख रुपए तुम यहाँ से तुम लेके जा रहे हो और अपनी लगी हुई नौकरी छोड़ के जा रहे हो जो तुम्हारी यहाँ पे लगी हुई है और बहुत अच्छी सैलरी हम उसको देते हैं, तो महंगाई वगैरह है तो हम उसको बहुत अच्छा पे करते हैं, मतलब नॉर्मली जो लोग पे करते हैं उससे हम ज़्यादा ही ट्वेंटी थर्टी परसेंट उसको पे करते हैं।
हम्म। हम्म। I know. हम्म। हाँ।
तो मैंने बोला देख इतनी अच्छी तुम्हारी लगी हुई, तुम नौकरी छोड़ के एक बस जा रहे हो दुबई के, बस मैं चला जाऊँ वहाँ पे जाके काम ढूंढूंगा।
ये मैं लोगों को समझाती हूँ कि वहाँ अभी ढूंढेंगे काम तो वो जो छः महीने का आपका बीच में पीरियड आएगा, नहीं वो छः महीने का जो पीरियड आएगा उसमें आपने रहना भी है, उसमें आपने खाना भी है, उसमें आपने इंटरनेट भी यूज़ करना है, मतलब आपकी अपनी ज़रूरियात।
Dubai is so expensive, so expensive to live. हाँ हाँ जी बहुत हैं। तो मैंने उसको फिर मैंने उसको बड़ा अभी जाके दोबारा और समझाऊंगा कि भाई बेटा अगर आप ये सोचते हो ना कि मैं बाहर निकल जाऊंगा तो मैं बहुत पैसे कमा लूँगा, ऐसा नहीं है, ये एक मिथ है। बाहर रहना बहुत मुश्किल है, बहुत। दुबई इतना एक्सपेंसिव हो गया है अब, क्योंकि दिरहम का रेट जो है एटी रुपीज़ का दिरहम आपको अभी मिल रहा है। तो भाई मैं आप नॉर्मल पानी की बोतल भी अगर कहीं से ख़रीदोगे तो वो दस दिरहम की है, आठ सौ रुपये की। So expensive to live, how will you survive?
अच्छा, ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, दुनिया भर में इन्फ्लेशन है इस वक्त, दुनिया भर में डिस्पैरिटी है।
इतनी नहीं है
आई I know, लेकिन पाकिस्तान में एक्सट्रीम हो रही
पाकिस्तान में सिर्फ इन्फ्लेशन नहीं है, मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान में इन्फ्लेशन भी है, पाकिस्तान में पॉलिटिकल क्राइसिस है, पाकिस्तान में मार्केट अनस्टेबल है, पाकिस्तान में अनसर्टेनिटी है, पाकिस्तान में अभी जो करंट सिचुएशन चल रही है, इन्वेस्टर डरा हुआ है, इन्वेस्टर भागा हुआ है।
जी। हम्म।
दुबई में मेरे बहुत सारे दोस्त रहते हैं, रियल एस्टेट का काम करते हैं, मोस्टली पिछले डेढ़ साल के अंदर लोग दुबई वाले भंगड़े कर रहे हैं वहाँ पे।
कैपिटल बहुत इंक्रीज हुआ है। जी जी जी।
मैं आपको बताऊँ, वो डांस कर रहे हैं वो क्लब्स में जा जाके, उनकी मौजें लगी हुई हैं उनकी।
हाँ।
यहाँ से जितने लोग हैं पाकिस्तानी जो इन्वेस्टर था उन्होंने सारा पैसा निकाल के तो दुबई में इन्वेस्ट कर दिया, वो यहाँ से निकाल रहे हैं पैसे, वो दुबई में इन्वेस्ट कर रहे हैं।
हाँ।
तो ये इशू है पाकिस्तान में, इसीलिए लोग बहुत ज़्यादा घबरा गए हैं।
हम्म।
लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि आगे होगा क्या, चीज़ें क्लियर नहीं है।
हम्म।
तो जब चीज़ें क्लियर नहीं होती, मार्केट अनसर्टेन होती है, तो जितना भी आपका इन्वेस्टर होता है ना, वो सारा पैसा रोक के बैठ जाता है।
हम्म। ये बताएं कि मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि जैसे if you were getting prepared for politics के कोई फ्यूचर में कोई इस तरह की चीज़ करनी है या या कोई करंट अफेयर्स का शो होस्ट करना है।
आ, अच्छा, शाहज़ेब खान ज़ादा, वेरी फेमस जर्नलिस्ट, अपना शो करते हैं आज शाहज़ेब खान ज़ादा के साथ।
हम्म।
बहुत अच्छी मेरी उनसे दोस्ती है, बहुत अच्छी सलाम दुआ है। तो वसीम भाई से भी, वसीम बदामी से भी, तो जब भी मैं वसीम भाई से मिलता हूँ ना, या शायद शाहज़ेब भाई से मिलता हूँ, मैं बोलता हूँ यार शाहज़ेब भाई आपको देख के ना, या वसीम भाई आपको देख के मुझे मेरा दिल करता है यार मैं भी जो है ना एक करंट अफेयर का शो होस्ट करता। अगर लिटरली मैं एक्टिंग ना कर रहा होता ना, तो यहाँ मैं करंट अफेयर्स का जो है शो वो होस्ट कर रहा होता।
हाँ। श्योर।
मुझे इतना शौक है। मैं आपको बताऊँ, चार पाँच ऐसे जर्नलिस्ट हैं जिनका मैं रोज़ रात में, जो रोज़ शो देखता हूँ रात में यूट्यूब के ऊपर, और एक जर्नलिस्ट जो अभी अभी आए हैं इमरान रियाज, उनका मैं इतना बड़ा फ़ैन हूँ।
अच्छा। जी, इमरान रे। हाँ।
मैंने कोई एक व्लॉग भी ऐसा नहीं है जो इमरान रियाज का मैंने ना देखा हो, एक व्लॉग भी पिछले डेढ़ सालों में डेली।
हम्म।
मतलब मैं वेट करता था, अभी तो चार महीने से बेचारे उनका वो आया नहीं था कि कब इमरान रियाज का, मैं अब देखता रहता था, रिफ्रेश करता था कि अपलोड हुआ, अपलोड हुआ, इमरान रियाज का इतना बड़ा मैं फ़ैन हूँ।
कि कब? हाँ।
तो ये कि पॉलिटिकल अवेयरनेस जो है ना वो बहुत ज़रूरी है, और आई थिंक सबको होनी चाहिए, ताकि डेमोक्रेसी के अंदर अगर आप पॉलिटिकली अवेयर होगे तभी तो आप राइट डिसीजन ले सकोगे। आपको पता होगा कि यार अच्छा ये जो बंदा है इसने ये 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 काम किए हुए हैं, इसके ऊपर ये ये केसेस हैं, इसका ये बैकग्राउंड है, अच्छा ये है, इसका क्या बैकग्राउंड है, तो आपको पता होना चाहिए।
हम्म।
और जो जहाँ तक सोशल मीडिया की बात है, तो आई थिंक कि अल्लाह ताला ने हमें एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, हमारे पास एक छोटी सी छोटी सी पावर है, वो है इन्फ्लुएंस।
हम्म।
हमारा अगर कहीं पे हम कुछ कहते हैं तो हमारी बात सुनी जाती है, हमारे पास इतने नंबर ऑफ़ फॉलोअर्स हैं जो हमारी बात सुनते हैं। तो I think कि ये एक छोटी सी पावर है और वो एक मूवी का डायलॉग है ना, with power comes great responsibility, great power comes great responsibility.
हम्म।
तो कि आपके ऊपर एक जिम्मेदारी भी आती है। जिम्मेदारी क्या है कि हमने अपनी आवाम को एक अच्छा मैसेज देना है, एक सही बात बतानी है और हमने अपना इन्फ्लुएंस जो है वो पॉजिटिव यूज़ करना है। तो कभी भी अगर मुझे लगता है कि हाँ यार यहाँ पे मेरा बोलना बनता है या मेरे बोलने से कुछ थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा या कुछ लोगों में ये बात जाएगी कि यार ये चीज़ गलत हो रही है या ये चीज़ सही हो रही है, तो I think कि ये आ, सही है, मेरे हिसाब से सही है।
हम्म। हम्म। But
लेकिन usually actors they don't speak much about politics, but yeah I am very vocal.
hmm. But are you ready to pay the cost? क्योंकि हर चीज़ की कॉस्ट है।
I already have. हाँ, बहुत दफ़ा ऐसा होता है, कुछ कुछ पार्टी के लोग होते हैं जो नाराज़ हो जाते हैं, कुछ होते हैं जो जो है आपके साथ हो जाते हैं।
हम्म।
लेकिन मेरा एक एक उसूली मौक़िफ़ है।
हम्म।
जब मरियम औरंगज़ेब साहिबा के साथ आ, जब वो गई थी लंदन, उनके साथ जब बदतमीज़ी हुई थी, मैंने सब मैंने सबसे पहले इसको मैंने बोला था कि यार this is very wrong.
Very disrespectful, very disrespect. हाँ, इवन इवन मरियम नवाज के साथ आप आप हाँ बिल्कुल
जो भी आपके पॉलिटिकल डिफरेंसेस हों, जो भी आपके पॉलिटिकल, जी बिल्कुल, जो भी आपके अभी आ, जो हमारी एक उनका नाम मैं भूल रहा हूँ, जो बट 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 हिना हिना भट्ट साहिबा, उनके साथ हुआ, extremely wrong.
है ना, यस,
You are not suppose to disrespect any person.
हाँ
आपके कोई भी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हों यार, लेकिन वो एक खातून है और वो अपनी फैमिली के साथ हैं।
हाँ। हम्म।
वो मरियम औरंगज़ेब साहिबा भी, वो भी अकेली हैं, वो एक खातून है।
नहीं,
आपका कुछ भी डिफरेंसेस है, आप उनको इस तरह रोड पे इस तरह उनसे बदतमीजी नहीं कर सकते।
लेकिन मुनीब सिर्फ औरत और मर्द की बात नहीं है, आप किसी से पर्सनल ना हो ना, पर्सनल ना हो, मैं आपको आपके काम पे जज करूंगी ना, इस ड्रामे में आपने ये काम किया, इस ड्रामे मेरा कोई वास्ता नहीं है कि आप अपनी पर्सनल लाइफ में क्या कर रहे हैं।
पर्सनल ना हो, जो भी है जी यार। लेकिन देखिए, मैं आपके एक एक इस बात से मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा।
हम्म।
पॉलिटिशियंस में और एक्टर्स में डिफरेंस है।
हम्म।
हम लोग जो होते हैं, हम लोग परफॉर्म कर रहे होते हैं जो स्क्रिप्ट हमें दिया जाता है। They are not performers, ठीक है।
हम्म।
वो आपसे वोट ही इस चीज़ का लेते हैं कि हम काम करेंगे। सो, अगर वो कोई काम कर रहे होते हैं तो वो आप ये नहीं कह सकते कि पॉलिटिशियन की एक पर्सनल लाइफ है और एक वो है, उसकी लाइफ उसकी उसके पार्ट बन जाता है उसकी सीट का।
हम्म।
अब फॉर एग्जांपल एक वज़ीर आज़म है, अगर वज़ीर आज़म अपनी पर्सनल लाइफ में वो कहे कि जी ये तो मेरी पर्सनल लाइफ है, मैं कुछ भी करूँ, ऐसा नहीं हो सकता। You are a prime minister, people look up to you, तो आपकी पर्सनल लाइफ बन जाती है।
नहीं नहीं, I know, वो तो एक सर्टन आपके ऊपर जी
हाँ, ये ये हमारे भी साथ भी है। अगर हम फॉर एग्जांपल अपनी निजी ज़िंदगी के अंदर कोई एक ऐसी चीज़ कर जाते हैं कर देते हैं जो हमारे मतलब अनएथिकल है, तो ऐसा नहीं है कि मेरे करियर पे उसका वो नहीं आएगा, आएगा, डेफिनेटली आएगा।
हाँ। अच्छा देखिए मुनीब, यहाँ मैं आपसे थोड़ा सा डिसएग्री करूँगी, उसके मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। जब आप कहते हैं ना पर्सनल लाइफ में नहीं आएगा, देखिए अभी आप जब पैदा हुए थे तो आपके वालिद के हालात डिफरेंट होंगे ना, उन्होंने भी स्ट्रगल की होगी।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
आज आज जब आ, अमल पैदा हुई, आपके हालात डिफरेंट हैं, आपने डिफरेंट हॉस्पिटल में आ, उसको प्रीनेटल चेकअप्स कराया, जिस तरह से बच्चा रखा जा रहा है वो डिफरेंट है।
हम्म।
तो ये डिफरेंस तो आपने पिछले तीस साल में, चालीस साल में आपके ख़ानदान ने आ, में फ़र्क आया। तो इसी तरह से वहाँ भी होता है।
बिल्कुल।
जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, अगर वो कुछ नहीं है और उनके बच्चों ने कुछ अचीव किया है, तो भाई दस साल में आपने भी तो चीज़ें चेंज की हैं। आपके पास दस साल पहले जो गाड़ी थी वो अब नहीं है, आपने काम किया है उसके मतलब ये थोड़ी है कि आपके पास आज जो भी कुछ है वो सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपने कुछ फोर्जरी की है, कोई क्योंकि आपने कुछ, मतलब ये हम क्यों लेबल कर देते हैं।
अच्छा, अब मैं आपको इसका जवाब देता हूँ।
हम्म
हम में, हमारे चेंज आने में और पॉलिटिशियंस के चेंज आने में फ़र्क है।
हम्म
फ़र्क क्यों है? क्योंकि हम पब्लिक के पैसे पे नहीं हमारी सीट है। हम लोग जो हैं, अगर मैंने पैसे कमाए हैं तो मैं किसी सीट पे नहीं था, इसको आप कह सकते हैं कि मैं किसी पोजीशन पे नहीं था।
हम्म
अगर कोई बंदा किसी पोजीशन पे रहा हुआ है और उसने जो है वो दस साल के अंदर पैसे कमाए हैं, तो उसके अपने बिजनेस होंगे, उसके अपने बिजनेस होंगे, बिल्कुल होंगे।
हम्म। मुनीब उसके अपने बिजनेस भी तो है ना। हाँ,
एक बिजनेस की जो ग्रोथ,
ये बिल्कुल उसी तरह की बात है कि अगर आप फ़र्ज़ करें आपके बिज़नेस में कोई प्रॉब्लम हो रहा है या आपने कोई एडवर्टाइजिंग का एक जो पोर्शन है जो भी आप करते हैं उसके, तो आपने कॉल की और आपने कहा कि जी ये प्लीज़ मेरा काम कर दे, मैं Muneeb Butt बोल रहा हूँ।
हम्म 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 हम्म।
इसी तरह मेरे बिज़नेस में भी है, मैंने कहा कॉल की, मैंने कहा शायद दूसरे डॉक्टर्स का जो काम नहीं हो रहा वो मेरा हो जाएगा। तो इसी तरह पॉलिटिशियन भी अगर कोई बिज़नेस कर रहा है भाई।
अब यही मैं आपको बात को टोकूंगा,
जी,
शायद हो सकता है मैं नाम एक मिस करूं, शायद हज़रत अबू बकर थे या शायद कोई दूसरे खलीफा थे, जो जब इक़्तिदार उनको मिला था ना, तो उन्होंने अपना ज़ाती बिज़नेस बंद कर दिया था।
खलीफा थे हम्म
क्यों? उन्होंने कहा था कि मैं अब इस दौर का खलीफा हूँ, अगर मैं अपना ज़ाती बिज़नेस भी रन करूँगा ना तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आएगा।
हम्म हम्म
सही है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। तो जो आपका वज़ीर आज़म होता है या जो आपकी स्टेट का हेड होता है, अगर वो अपना निजी बिज़नेस भी चला रहा होता है तो आप कह ही नहीं सकते कि भाई वो करप्शन नहीं करेगा, क्योंकि उसका बिजनेस भी चल रहा है। वो डेफिनेटली वो काम उससे अनजाने में हो जाएंगे, उसके आगे पीछे के लोग करेंगे जो उसके बिजनेस को फ़ायदा देंगे अननेसेसरी। समझ आ रही है आपको बात?
हम्म हम्म
तो हम में और उनमें ये बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। वो एक पोजीशन पे बैठे हुए हैं और अगर उस पोजीशन पे बैठे हुए उन्होंने कारोबार भी किया है और उनका कारोबार दस गुना ज़्यादा बड़ा है, तो डेफिनेटली डेफिनेटली उन्होंने अपनी पावर का यूज़ किया होगा।
हम्म हम्म
अगर यूज़ नहीं भी किया होगा तब भी अब आपको पता है कि फॉर एग्जांपल यार ये फ़लानी जो शुगर मिल है ये उस बंदे की है, तो आप बोलोगे यार नहीं, आप आपकी उससे बात भी नहीं होगी, वो आपको बोलेगा भी नहीं कि यार ये मेरा काम करो, आपका काम खुद ब खुद होगा।
हम्म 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 हम्म
शाह से ज़्यादा शाह के वफादार होते हैं ना, यार नहीं नहीं ये तो फलाने फलाने साहब की है, नहीं नहीं इनका काम फ़ौरन करो।
हाँ, हम्म
उनके काम बहुत जल्दी और अच्छे होंगे बनिस्बत उनके जिसका ओनर जो है वो नॉर्मल बिजनेसमैन है। तो ये होती है बात।
हम्म
कोई भी सियासतदान अगर सीट के ऊपर है तो उसको हिसाब देना है, जितने टाइम हमें हिसाब नहीं देना, हमें टैक्स देना है।
हम्म
उनको हिसाब देने के भाई इतने पैसे कहाँ से आए तुम्हारे पास।
हाँ, लेकिन हम अच्छा मुझे ये बताएं कि आपको अम, क्या लगा जब शादी हुई तो जो डिफरेंस है एज का, उसने आपको ज़्यादा ज़िम्मेदार बनाया आपने, या आपको लगा कि नहीं यार इतना एज डिफरेंस ठीक है? व्हाट वुड आप जो लड़के देख रहे हैं उनको क्या एडवाइस करेंगे?
देखें, मैं आपको बताता हूँ, मेरी और ऐमन की एज में कुछ छः साल का डिफरेंस है, ठीक है।
ठीक है।
अगर छः साल का डिफरेंस नहीं भी होता तब भी मेरे लिए कोई इतना मैटर नहीं करता।
हम्म।
मतलब मेरा कोई क्राइटेरिया नहीं था कि जी मैंने शादी करनी है तो मैंने छः साल छोटी से करनी है। अगर दो तीन साल बड़ी भी होती और मेरी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाती तो मैं उससे भी शादी कर, उससे मतलब इसी से <laughs> मतलब फिर भी फिर भी मैं शादी कर लेता ऐमन से, अगर मुझसे एक दो साल बड़ी भी होती तब भी, क्योंकि मुझे लगता है कि जब आपकी अंडरस्टैंडिंग बन गई ना तो फिर एज इतनी कोई ज़्यादा मैटर नहीं करती, इतना ज़्यादा मैटर नहीं करती।
हाँ। हम्म। हम्म। मैटर नहीं। हाँ।
हाँ, लेकिन बस थोड़ा सा ये होता है कि जब छः साल का डिफरेंस होता है तो आप थोड़े थोड़े से आप ज़्यादा मेच्योर होते हैं और जो आपका पार्टनर होता है वो थोड़ा सा थोड़ा सा कम आपसे मेच्योर होता है।
हाँ।
डेफिनेटली एक जब मेरी शादी हुई तो Aiman was like eighteen years old at that time, नहीं नाइनटीन नाइनटीन उन्नीस साल की थी, मैं थोड़ा पच्चीस साल का था।
हाँ। हम्म।
अब उसका जो एक्सपोजर था वो डेफिनेटली कंपैरेटिवली मुझसे कम था, मेरा थोड़ा ज़्यादा था।
कम था। हाँ। हाँ।
और मेरा थोड़ा अब एक तो अपना आ, काम भी कर रहे थे, बिजनेस भी कर रहा था थोड़ा बहुत अपना साइड पे, चीज़ें वीज़ें ज़्यादा देखी हुई थी तो बाहर का एक्सपोजर ज़्यादा था।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
ये बस एक डिफरेंस होता है, बाकी कंपेटेबिलिटी अगर आपकी अच्छी है तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है।
अच्छा, हमने पेरेंट्स की लाइफ देखी होती है कि भाई ये गलत कर रहे हैं, ये सही कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
अच्छा लड़ाई हुई तो मेरे अम्मा अब्बा की लड़ाई होती थी तो हम बड़े डर जाते थे कि यार अब्बा अम्मा का बड़ा पंगा कोई इस तरह, या अगर अ, बहुत खुश हैं तब हम बहुत खुश होते थे।
हम्म
तो कभी ये सोचा कि अब हम अपने अम्मा अब्बा से बहुत कुछ सीखते हैं उनकी लाइफ से, अ, कुछ अच्छी चीज़ें कुछ बुरी चीज़ें, लेकिन फिर हम वो फ़िल्टर कर लेते हैं कि हम अपनी लाइफ में ये नहीं करते।
हम्म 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 हम्म
तो कोई ऐसी प्रैक्टिस है जो तुमने ये सोचा कि नहीं यार मैंने और ऐमन ने ये नहीं करना है दोनों बच्चों के आगे?
सही। Good question, good question.
हम्म?
देखिए मैं आपको बात बताता हूँ। <clears throat> झगड़े की जहाँ तक आपने बात की ना, तो मुझे नहीं याद कि मैंने कोई आ, देखी हुई है एज सच।
अम्मा अब्बा का झगड़ा देख। अच्छा।
छोटी मोटी तलखी तो यार हो जाती है, भाई ये नहीं है, सलाद नहीं है, बस साथ खाने के ये क्यों नहीं है बनाना, निमकाना बच्चे को बोलो बना के ला दे, मैंने बोला था।
हाँ, मैं ऐसी बड़ी और छोटी किसी भी तरह की लड़ाई।
बहुत छोटी छोटी बातें होती है ना यार, मतलब छोटी सी कोई फॉर फॉर एग्जांपल इस तरह की कोई बात आ जाती है, तो सलाद वाली मैंने ऐसी एग्जांपल दी है।
हाँ। हाँ। कोई मेहमान आ गए, कुछ हो गया, कुछ हाँ।
लेकिन ये इस तरह की छोटी छोटी, हाँ मेहमान आ गए तो भाई ये वाली ये वाले कप क्यों निकाल लिए, फलाने कप क्यों नहीं निकाले, मैंने कहा था वो वाले कप निकालने हैं।
हाँ, हाँ। ये मिडिल क्लास फैमिलीज का बड़ा मसला होता है।
मैं सही बता रहा हूँ आपको, ये वाले कप अपनी फलाने वाले में निकाल के दो, खाना पैक करके देना है तो यार फलाना दूंगा, मतलब इस तरह की बच्चों छोटी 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 बातें।
हाँ। हाँ, हाँ। दावत में तुमने अपनी बहनों को तो सबको बुला लिया, मेरे ये क्या हमारे
हाँ। अच्छा नहीं, हमारे यहाँ नहीं होता, हमारे यहाँ नहीं होता। हमारे यहाँ दावत होती है तो सब आते हैं, वरना कोई नहीं आता।
हाँ, अच्छा।
<laughs> दावत ऐसी होती है। तो ये कि मैंने कभी एज सच मुझे नहीं याद पड़ता कि मैंने कभी कोई बहुत बड़ी लड़ाई होते हुए देखी हो।
हम्म।
लेकिन ये कि एक चीज़ जो हमारी मैंने अ, अपनी लाइफ में मैं अप्लाई करता हूँ, अपनी मैरिड लाइफ में मैंने अपने अम्मी अब्बू को देखा हुआ है कि कुछ भी हुई है ना, कोई भी बात हुई है, कुछ भी हुई है, तो सॉर्ट आउट करके ही सोना है।
हम्म। हाँ, वेरी गुड।
हाँ, ये नहीं करना कि लड़े में और लड़के सो गए और फिर भी लड़ाई चल रही है, नहीं, जो भी हो, जो भी जितनी भी लड़ाई है उसको ख़त्म करके, पैक करके, खिड़की से बाहर फेंक के उसके बाद आराम से सो जाओ।
हाँ। हाँ। सो रिलेशनशिप को आप बोर होने से कैसे बचा सकते हैं?
नो, अलग किताब खुल गई है <laughs> एकदम।
हाँ। <laughs> हाँ।
अच्छा, रिलेशनशिप को बोर होने से यार आ, देखें, मेरा अपना जो फॉर्मूला ना, ट्रैवलिंग। एक मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, बहुत अच्छा दोस्त, भाइयों की तरह है।
ट्रैवलिंग? हाँ।
आ, उसके थोड़े से उसकी वाइफ के साथ इश्यूज़ हो रहे थे, बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हो रहे थे।
हम्म। हम्म।
आ, तो मैंने उसको, बहुत बिल्कुल भाई है एक तरह से मेरा, समझे कि तीसरा भाई है, तो मुझसे वो डिस्कस करता था कि यार ये फ़लाना मसला हो गया, अब ये इसने ये कर दिया है, अब इसने ये कर दिया है, मैं नहीं रह सकता इसके साथ, ख़त्म करूँगा मैं ये वो। तो मैंने उसको बोला यार एक काम करते हैं, तेरी वजह से ना मैं भी ट्रिप बनाता हूँ, दुबई चलते हैं बच्चों को लेके, तुम अपनी वाइफ ले लो, मैं अपनी वाइफ बच्चे ले लेते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
कह रहे नहीं इसके साथ नहीं, मैं मुझे नहीं लेके जा, मुझे मैं ये मैं ला करके देखो होगा, बेटर होगा काम।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर मैं उसको अपने साथ ज़बरदस्ती, उसके फादर को फ़ोन किया मैंने कि अंकल इसको जाने दें, प्लीज़ इसको जाने दें।
हम्म। हम्म।
उस वो गया उसके साथ, वो गया। फिर ये होता है कि जब आप घूमते हैं, ट्रैवल करते हैं, कहीं आप इधर उधर निकलते हैं, तो फिर क्या होता है कि आप घूमने में होते हैं ना, तो हालात अच्छे हो जाते हैं। तो eventually for the time being वो हालात उसके बेहतर हो गए उसकी वाइफ के साथ।
हाँ। हम्म। वेरी गुड, मतलब ये एक बहुत अच्छी एडवाइस, ट्रैवलिंग, ताकि आप
ट्रैवल करें, बाहर निकलें, अच्छा माहौल होता है, माहौल बदलता है आपका, आप घर से थोड़ा सा दूर होते हैं, आप एक पर, परदेश में होते हैं, खा पी रहे होते हैं, घूम रहे होते हैं, बच्चों को खिला रहे होते हैं। बच्चे जब आपके एंजॉय कर रहे होते हैं ना, तो बच्चों को एंजॉय करता हुआ देख के आपका मूड ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाता है।
मुनीब, आ, हम जो देखते हैं ना, जो आजकल के कपल्स में लगता है और जहाँ हम देखते हैं कि ब्रेकअप बहुत तेज़ी से और परसेंटेज बहुत बढ़ रही है इस पे, I am sure genuine problems भी होती होंगी, लेकिन टॉलरेंस आपको लगता है कि कम हो गई है?
हम्म, मैं यही बोलने वाला था, टॉलरेंस डेफिनेटली टॉलरेंस नहीं है, बर्दाश्त नहीं करते एक दूसरे को कि नहीं नहीं जी बर्दाश्त नहीं है, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है कहीं पे।
हम्म। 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 हम्म।
अब शादी या कोई भी रिलेशनशिप अगर आपको चलाना है तो वो उसके दो तीन कंपोनेंट्स हैं मेन, जिसमें से एक है सेक्रीफाइस, फिर कॉम्प्रोमाइज़, फिर टॉलरेंस और चेंज योरसेल्फ।
हम्म। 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 हम्म।
चार चीज़ें ये आपने अगर करनी है तो आपकी शादी कामयाब होगी।
हम्म। ये वो चीज़ है जो आप अपने आप से कर सकते हैं।
हम्म
ये तो चार चीज़ें जो आप खुद करेंगे, लेकिन रिस्पेक्ट बीवी की, अगर बीवी टैलेंटेड है, अगर बीवी आपसे ज़्यादा टैलेंटेड है, तो इनसिक्योरिटी नहीं आनी चाहिए किसी भी चीज़ में, तो उससे कैसे अपने आप को, और रिस्पेक्ट जो होती है ना वो, what do you think कि आपको अपने स्पाउस की
हम्म हम्म यार रिस्पेक्ट, मैं देखें इज़्ज़त तो डेफिनेटली एक दूसरे की आप कर ही रहे होते हैं। जब आप साथ रहेंगे तो आप तो इज़्ज़त देंगे एक दूसरे को, तभी तो आप चल सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
बाकी जो मैंने आपको चार बातें बताई हैं ना, ये रिस्पेक्ट हर हर उस कंपोनेंट के साथ जुड़ी हुई ही है।
हम्म, जुड़ी हुई है, हाँ,
आप रिस्पेक्ट करोगे तो आप कॉम्प्रोमाइज़ करोगे ना, आप उसकी रिस्पेक्ट करोगे तो आप उसकी बात टॉलरेट करोगे, आप रिस्पेक्ट करोगे तो आप सेक्रीफाइस करोगे, आप रिस्पेक्ट करोगे तो अपने आप को चेंज करोगे।
हाँ, हम्म, हम्म,
मैंने शादी के बाद अपने आप को 360 डिग्री चेंज किया, बिलीव मी।
हम्म,
जैसा मैं शादी से पहले था, मैंने अपने आप को बिल्कुल ऐसे चेंज किया, बिल्कुल ऐसे।
हाँ। हम्म हम्म
बहुत सारी चीज़ें मैंने अपनी वो चीज़ें जो शादी से पहले मेरी हॉबीज़ थी, हमें जो भी चीज़ें थीं, वो सब मैंने अपनी अपनी पूरी लाइफ चेंज कर ली। मैंने अपने दोस्तों में जाना ख़त्म कर दिया, वरना usually every weekend I was out with my friends और सुबह आना है चार पाँच छः बजे घर पे आना है, वो चीज़ मैंने ख़त्म कर दी।
हम्म हम्म।
अब मैं जाता ही नहीं हूँ कहीं बाहर, दोस्तों में बहुत कम जाता हूँ।
लेकिन लेकिन आपको लगता है कि अम, जो ये रिलेशनशिप आपकी होती है, इसमें आपको अपने, अगर आप जो होते हैं वो रहें तो चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से ज़्यादा चल जाती हैं, लेकिन जब आप अपने आप को चेंज करें अच्छी चीज़ के लिए, लेकिन इतना अपने आप को मारना नहीं चाहिए क्योंकि कोई भी छोटी सी फिर वो चीज़ हिट करती है और फिर आप कहते हैं मैंने इस रिलेशनशिप के लिए अपने आप को इतना चेंज किया और ये यूँ।
हम्म। नहीं, मैं आपको बात बताता हूँ, जब होता क्या है कि बहुत सारी चीज़ें आपको, आप अगर ये सोच के बैठोगे ना कि यार मैं तो जैसा हूँ ना मैं वैसा ही हूँ।
हम्म। हम्म।
एक फ़िल्म का डायलॉग था कि कोई आपको पसंद करे तो आप जैसे हैं आपको वैसे ही करे, अपनी पसंद से करे तो वो इश्क नहीं, वो पता नहीं क्या है।
हम्म।
भाई प्रैक्टिकल लाइफ में आओ, ठीक है।
हम्म।
ये सारी फिल्मों के अंदर बातें बहुत अच्छी लगती हैं दुनिया में कि यार मुझे, मैं जैसी हूँ ना मुझे वो वैसे ही पसंद।
हम्म। हम्म।
भाई आप में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो सकती हैं और आप बो, बोथ साइड्स यार, बोथ साइड्स वो करेक्शन की ज़रूरत है।
हाँ, which needs correction.
अब आप बोलो नहीं भाई मेरी तो आदत है, मैं तो सुबह दो बजे ही उठूंगा, मैं अपने आप को चेंज नहीं करूँगा किसी के लिए, मुझे पसंद करना है तो ऐसे ही पसंद करो।
हाँ,
प्रैक्टिकल नहीं है भाई, फिल्मी बात है, आपको बदलना पड़ेगा।
पर कौन लड़की रहेगी, दो बजे उठते हो, पाँच बजे घर से निकलते हो, हाँ, मतलब I know, हाँ, हाँ, हाँ,
निकलते हो, तुम्हारी बीवी तुम्हें क्या बोलेगी कि अच्छा भाई थैंक यू सो मच, आप पाँच बजे जा रहे हैं, बहुत शुक्रिया सरताज। वो तो आपको बोलेगी भाई काम पे जा यार, क्या कर रहे हो दो दो बजे तक काम तुम छोड़ रहे हो, यूं कर रहे हो।
हाँ, हाँ,
या अगर आप बोलो यार मैं तो रात को दो बजे से पहले घर ही नहीं आऊँगा, मेरी तो आदत है, भाई बदलना पड़ता है।
हम्म, हम्म,
बहुत चीज़ें आपको शादी के अंदर अपने अंदर चेंज करनी पड़ती हैं, अपने एटीट्यूड चेंज करने पड़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें।
हम्म।
मैं तो चाइनीज़ खाता ही नहीं था बिल्कुल भी, मुझे बहुत बुरा लगता था, अब मुझे फेवरेट है <laughs> क्योंकि मेरी बेगम का फेवरेट है, उसको चाइनीज़ बहुत पसंद है, चाउमीन और इस तरह की चीज़ें।
<laughs> क्योंकि बेगम का फेवरेट। हाँ, हाँ, हाँ,
अब मैं खाता हूँ। अब मैं ये बोलूँ नहीं मुझे तो पाए ही खाने, मैं तो जी जाऊँगा तो कढ़ाई खाऊंगा, नहीं भाई नहीं, चेंज करना पड़ता है।
हाँ। अच्छा, ये वो मुनीब वो वाला हस्बैंड तो नहीं है कि अम, तुम मेरा पैसा तुम्हारा पैसा, लेकिन तुम्हारा पैसा सिर्फ तुम्हारा पैसा, ऐसे वाले?
ऑफ कोर्स डेफिनेटली, हाँ हाँ। मैंने कभी एमन अगर जो भी उसकी इनकम होती है, मुझे ना मेरा उसके अंदर कोई कंसर्न है, ना मैंने ज़िंदगी में कभी उससे अपनी किसी चीज़ के अंदर पैसे बोले कि यार नहीं ये तो मुझे दो या कुछ करो।
हम्म, हम्म, हम्म,
कभी कभार ऐसा हुआ है, कभी कभार, वो भी एक दो दफ़ा शायद हुआ होगा कि मैंने उससे उधार लिए होंगे पैसे, वो भी कोई बहुत बड़ी कोई अगर मैं इन्वेस्टमेंट करने जा रहा हूँ कहीं पे, तो मैंने उसको बोला होगा कि यार मैं तुम्हें इतने महीने में तुम्हें या ये इतने डेज़ में तुम्हें हो जाएगा।
हम्म, दे दूंगा। हाँ,
अदरवाइज़ एक रुपये का भी मैंने उससे कभी भी मैंने कुछ नहीं लिया उससे, कभी नॉट एट ऑल, और कभी पे करने भी नहीं दिया। बिकॉज मुझे लगता है कि ये अगर हम शौहर, जैसे मैं शौहर हूँ उसका, तो मेरी जो ये जो एमन हो गई या अमल हो गई या मेरे हो गई, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मुझे उनको पूरा करके देना है, मैं कहीं से भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं हूँ।
हम्म, ज़िम्मेदारी, हाँ, हाँ, हम्म।
तो उनका जो भी खर्चा वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो मैंने ही करनी है और मैं ही करता हूँ।
क्योंकि जब हम इक्वालिटी की बात करते हैं ना, तो ये नए दौर की एक चीज़ भी है कि ये तोहफ़ा है कि जी अम, मैं भी कमाता हूँ, वो भी कमाती है, तो हम हाफ हाफ कर लेंगे।
नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं।
और बहुत सारी बीवियों ने ऐसा रखा हुआ भी है, फिर वो उनकी ज़रूरत बन जाता है।
ऐसा देखें, मैं आपको बताता हूँ, इसमें कोई, मैं किसी को जज नहीं कर रहा कि मैं बोलूँ नहीं ये तो बहुत बुरा है। जो करता है उसके घर का एक अलग सिस्टम होगा, आपको मुबारक, आप ऐसे ही करते रहो, हम आपको कोई नहीं होते जज करने वाले।
राइट। हम्म।
हर लड़के की इनकम जो है वो एक बहुत वो नहीं होती कि वो सबको पूरा कर दे। कुछ जगहों पे मजबूरियां भी होती हैं जहाँ पे दोनों मियाँ बीवी काम करके पूरा करते हैं, which is a very good thing.
जी। हम्म। हम्म।
ये एक, एक बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है।
हम्म। हम्म।
मियाँ बीवी एक साथ एक लग्जरी लाइफ अपने बच्चों को देना चाहते हैं तो मियाँ बीवी both they work and they provide for the family.
हम्म। हम्म।
लेकिन आ, हम मेरा अपनी एक अलग अलग हर बंदे की सोच होती है। मेरी ये सोच है कि जो मेरी my wife is my queen, ठीक है, घर पे बैठो या अगर चलो उसकी मर्ज़ी है वो भी कि अगर वो काम भी करना चाहते तो उसकी मर्ज़ी, कोई फोर्स नहीं है।
बिल हाँ, हाँ, हाँ। काम करे। हाँ।
अगर घर पे है तो घर पे है, चिल करो, जो चाहिए मुझे बता दो, I am here.
हम्म। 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 And you don't mind baby sitting जब while she she is at work?
आपके शो पे आने से पहले आधा पौना घंटा मेरे ऐसे मैंने गोद पे उसको बिठाया हुआ था, लिया हुआ था आराम से।
डायपर भी चेंज हो जाते हैं, सब कुछ।
डायपर, सूडो क्रीम और क्या है, एक एक चीज़, कॉर्नफ्लावर और दूध कितना बनना है।
क्या बात है यार, मुझे मालूम है सब कुछ। वाह!
अगर उसमें ट्वेंटी एम एल है तो उसके अंदर दो स्कूप्स चलने हैं, और अमल का जो दूध बनता है वो ज़्यादा होता है, उसके अंदर छः स्कूप्स चलते हैं। अमल का यूजुअली मिल्क जो है, क्योंकि अभी मिरल की पैदाइश हुई है तो ईमन ज़्यादा वॉक वगैरह उसको थोड़ी कम करनी है, तो अमल का जो दूध होता है वो मैं बनाता हूँ, ठीक है, डेली मैं उसको बना के देता हूँ।
हम्म। हाँ।
अमल को सुलाना मेरा काम है, क्योंकि अमल जो है वो जब तक मैं उसको, उसकी बचपन से आदत है, माशाल्लाह चार साल की हो गई है, जब तक मैं उसको गोद में उठा के चार ऐसे राउंड नहीं लगाऊँ वो नहीं सोती। और पाँव दबवाने उसको रोज़, और झूठ, बाप my foot is hurting, my foot is hurting, मैं समझ जाता हूँ, मैं अच्छा okay I will give you massage.
ओह! हाँ, हाँ।
मैं दस मिनट उसके पाँव दबाऊंगा फिर वो सोती है। जब हम गए हुए थे, पता नहीं कहाँ हम गए हुए थे, तो अम्मी के पास मैंने छोड़ा, तो अम्मी मुझे अगले दिन फ़ोन करके बोली भाई ये तो पाँव दबवा रही है <laughs> ये तो सोती नहीं, कहती है नहीं जैसे मेरे बाबा मेरे पाँव दबाते हैं ना वैसे आप मेरे पाँव दबाएं, भाई कैसे दबाते हो बता दो मुझे।
हम्म। मैं इस दफ़ा हाँ, हाँ।
<laughs> तो इस तरह से तो है।
लाइफ के चैलेंजेस को कैसे लेता है मुनीब? अ, घर बनाया और उसके बाद उस घर में इतना बड़ा धमाका हो गया, कैसे लेता है मुनीब इन सारे चैलेंजेस?
धमाका हो गया। <laughs> ये बात मैंने आपको शायद बताई भी थी ना फ्लाइट में।
हमारी पूरी डिस्कशन हुई थी, हाँ।
जी आपको बताता हूँ, देखें आ, मुझे लगता है जब मेरा जब मेरा घर में धमाका हुआ ना, उस टाइम पे मुझे एक एक फैक्ट चेक हुआ, ये मैं आपको बताऊँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो ये हुआ कि इंसान को ना किसी भी चीज़ से ना, किसी भी चीज़ से दुनिया में दिल नहीं लगाना चाहिए, चीज़ से।
गाड़ी हो, घर हो या कोई भी आपकी वैल्यूएबल आइटम हो, उससे आपको ना दिल नहीं लगाना चाहिए।
मटीरियल।
मटेरियल से आपको दिल नहीं लगाना चाहिए। क्यों नहीं लगाना चाहिए?
हम्म।
क्योंकि अल्लाह ना करे अगर कोई हादसा होता है और वो आपकी चीज़ चली जाती है तो आपको बहुत ज़्यादा दुख होता है कि यार मेरी ये, मेरी ये, मेरी वो।
हम्म।
और जब मेरे घर में धमाका हुआ तो जो मेरे दोस्त थे, जो मेरे जो अफसोस करने के लिए आए थे। अच्छा वैसे मैं एक बात बताऊँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त मुझे अंदाज़ा हुआ कि यार इतने लोग मतलब चाहने वाले हमारे, अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी हुई है मुआशरे में कि मेरे घर पे जो मेरी जो भी लोकल क़यादत थी तमाम पार्टीज़ की, दे वर देयर.
प्यार करते हैं। हाँ। हाँ। वो सब आए। सब आए।
मतलब मैं एक दो का नाम बताऊंगा तो फिर सबका बताना पड़ेगा, लेकिन मैं बता भी नहीं सकता कि कौन कौन आए।
हाँ, हाँ। और और मुनीब ने अपना घर बड़े प्यार से, बहुत अ, मेहनत करके, बड़े दिल से बनाया था कि यहाँ ये करना है, यहाँ ये करना है।
करा बहुत प्यार से, बहुत प्यार से, बहुत दिल से बनाया था। एक एक चीज़, एक
और आप ये कह लें कि अ, जब से आप ये सब आपने कमाया और अपने पैरों पे खुद खड़े हुए और घर वालों को सम, तो अ, वो होता है ना कि पहली अचीवमेंट मेरी एक बड़ी अचीवमेंट
हम्म, बड़ी अचीवमेंट थी जी।
अचीव के घर बना लिया पूरा, और उसके बाद उसका ये होना तो बहुत।
मैं आपको बताऊं, घर की एक एक चीज़ जो थी ना, एक एक जो एलिवेशन के ऊपर टाइल लगी है या ग्लास लगा है या कोई पेंट भी आया या वॉलपेपर आया या किसी जो क्लोजेट हमने बनाया था ना, वो क्लोजेट का एक एक मटेरियल मैंने खुद जाके सेलेक्ट करके मैंने और एमन ने, हम लोगों ने एक साथ उसको जोड़ा था।
हाँ। हाँ। हाँ।
और नवंबर में प्रॉबेबली हम शिफ्ट हुए थे, अक्टूबर या नवंबर के अंदर, और हम शिफ्ट हुए थे दो महीने भी नहीं हमने गुजारे, दो से ढाई महीने में होंगे, और फेब में हमारे घर में ब्लास्ट हो गया।
हम्म। हम्म।
बिल्कुल मतलब नया बना हुआ मेरा बिल्कुल घर था। और मतलब इतना हमने उस पर मतलब मैंने इतने उसको दिल से ऐसे बनाया था कि सारे जब सेवरेज की लाइन से लेके कनेक्शन, इलेक्ट्रिकल, मतलब एक एक चीज़ हमने जो है ना वो मैंने बनाई थी।
हम्म। हाँ।
और वो दो महीने बाद उसमें ब्लास्ट हो गया, आधा जो घर था। और ख़ास तौर पे और एक और मैं आपको बात बताऊँ, जो अब पोर्शन तो खैर वो एक ही घर है हमारा, वन यूनिट है, लेकिन नीचे वाला जो पोर्शन है वो हम लोग यूज़ करते हैं, उससे ऊपर वाला जो है वो भाई और पेंट हाउस में अम्मी अब्बू हैं।
जो आपका पोर्शन था।
तो जो सबसे डायरेक्ट जो हिट हुई थी ना वो मेरे कमरे को हुई थी। और अल्लाह ताला का इतना शुक्र, अल्लाह ताला का करम है, एमन उस वक्त उसी रूम में थी। और उस रूम में जब एमन, मैं उस वक्त रूम में नहीं था, मैं ऊपर मेज़नाइन फ्लोर के ऊपर था। तो जब धमाका हुआ मैं यूँ करके हिला पूरा घर। फिर दूसरा धमाका हुआ, दो धमाके हुए थे बेसिकली, दो ब्लास्ट थे, एक माइनर ब्लास्ट था और जो मेजर ब्लास्ट था ना जिससे घर नीचे आया है वो सेकंड ब्लास्ट था जो एक्यूमुलेशन ऑफ सेवरेज की थी।
हम्म। हम्म।
तो जब मैं नीचे भागा हूँ तो उस वक्त एमन उस कमरे में से निकली है और वो सेकंड ब्लास्ट हुआ है। मतलब पहले ब्लास्ट के बाद एमन बाहर आई है फ़ौरन भागती हुई कि अमल का है, और जब एमन गेट से निकली है तो बूम, जो भी छत थी हमारी वो नीचे, दीवार जिधर हमारा बेड होता है ना उसके पीछे की जो वॉल थी वो वॉल ऐसे अंदर, क्लोजेट में शुक्र है एमन नहीं थी, अल्लाह ताला का शुक्र है क्लोजेट में वो नहीं थी, वरना मतलब इतना ज़्यादा वो था।
हाँ। तो वो वो नीचे गिर गई। ओ अल्लाह का शुक्र। ओम।
कि क्लोजेट की जो शीशे थे वो ऐसे करके उड़े थे। क्लोजेट जब ब्लास्ट हुआ था ना तो क्लोजेट के जो शीशे थे वो ऐसे करके उड़े। अमल नहीं थी, मिरल उस वक्त आ, मतलब एमन जो थी वो थ्री मंथ्स एक्सपेक्टेड थी उस टाइम पे।
एक्सपेक्टेड। हम्म।
तो अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र है कि सब कुछ बच गया, मतलब कुछ ऐसा वो नहीं हुआ कि किसी को तकलीफ़ हुई हो। फिर खैर बहरहाल हम भागे वो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बना ली हमने दोबारा।
हाँ।
और इत, सबसे ज़्यादा जो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ ना वो मेरे इंडस्ट्री के दोस्त, मेरे प्रोड्यूसर्स अब्दुल्ला कादवानी साहब, उनकी मेरे पास कॉल आई अब्दुल्ला साहब की कि बेटा देखो मुझे पता चला है तुम्हारा, और कोई भी तुम्हें किसी भी चीज़ की, असद भाई की भी, असद कुरैशी साहब की, अब्दुल्ला कादवानी साहब की, और भी प्रोड्यूसर्स थे, अब्दुल्ला सेजा की भी कॉल, मतलब सबकी आई थी, जे जे भाई की, सबकी कॉल आई।
हाँ। अब्दुल्ला और असद तो ऐसी चीज़ों में आगे आगे होते हैं। हाँ। हम्म। हाँ।
अब्दुल्ला कादवानी साहब ने मुझे इतनी प्यारी बात बोली कि बेटा कोई भी अगर आपको काम होना, समझ आ गई मुझे कि वो क्या कहना चाह रहे हैं कि बेटा कोई भी अगर चीज़ चाहिए हो तो don't think twice, just ask me.
हाँ।
और असद सर ने आ, किसी यूनुस भाई को भेजा और असद सर ने भी मुझे बोला कि मैं तुम्हारे लिए, तुम्हारी फैमिली के लिए होटल के अंदर तीन चार दिन के लिए रूम बुक कर रहा हूँ, तुम अपनी फैमिली को लेके वहाँ शिफ्ट हो जाओ।
हाँ।
मैंने सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, हम घर छोड़ नहीं सकते क्योंकि हमारी चीज़ें हैं वहाँ पे, बहुत शुक्रिया आपने ऑफ़र दी, बहुत शुक्रिया।
बड़ी बात है ये। और आपको ना ऐसे वक्त में जो कोई याद करता है तो उस हम्म।
इतने अच्छे लोग, इतना ख्याल करने, मुझे इतना उनकी इतनी अच्छी लगी ये बात कि यार देखो हमारे कितने जो हमारे जो सीनियर्स हैं या हमारे प्रोड्यूसर्स हैं वो कितने मतलब कि लविंग हैं यार हमें लेके।
अच्छा मुनीब, नज़र पे बिलीव करते हो?
यार ये बहुत एक डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है। आ, कुछ हद तक करता हूँ, पता नहीं लोग क्या समझेंगे।
हम्म।
मैं नहीं, नज़र तो डेफिनेटली नज़र बरहक है, मैं करता तो हूँ, बिल्कुल करता हूँ, लेकिन ये जो मिर्चों से नज़र उतारनी होती है या अंडे से नज़र उतारनी होती है, वो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी, हाँ ये भी हो सकता है।
हाँ। हाँ। सो नहीं नहीं नहीं, मैं इसलिए पूछ रही हूँ, ये जो अभी आपने सारा घर का बताया ना, तो घर वाले लोग अपनों, अब कहते हैं अपनों की भी बड़े प्यार, आपके अगर फ़र्ज़ करें आपके अपने घर वाले हैं और वो आते हैं और वो कहते हैं यार इस बच्चे ने देखो ये क्या कर लिया है।
हाँ अच्छा, मैं बोलता रहा अब्बू को जी।
हाँ, जैसे मैं अगर अपने घर की बात करूँ तो मेरे अम्मा अब्बा के बहन भाई या और हमारे ख़ानदान, अरे क्या अच्छा वो इस बच्ची ने तो वो कर लिया जो बाकी बच्चियाँ नहीं कर सकी, ये टाइप इस तरह, तो डर लगता है।
हम्म। हम्म।
तो आपको लगता है कि यार पता नहीं।
यार काफ़ी सारे लोग जो आए ना मेरे घर पे, सब तकरीबन यही बोल रहे थे कि मुनीब नज़र खा गई, तुम्हारे घर को नज़र खा गई, तुम्हारे घर को नज़र खा गई।
हम्म।
मैंने बोला यार अब क्या <laughs> नज़र को क्या करूँ, नज़र को मैं खा जाऊँ <laughs> क्या करूँ, नज़र खा गई मैं इसमें क्या कर सकता हूँ।
हाँ।
जबकि मैंने, वरना लोग यूजुअली आपको पता है यूट्यूब पे अगर आप हैं तो आपने होम टूर की वीडियो तो हर यूट्यूबर करता है, ठीक है, लेकिन मैंने कोई भी कभी भी यूट्यूब के ऊपर भी या सोशल मीडिया के ऊपर भी कभी भी मैंने अपना घर या अपना गैराज टूर मैं कराता हूँ, मैं अपनी गाड़ियाँ दिखाता हूँ, मैं अपना घर, मुझे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती।
हम्म। हाँ। हाँ।
मैंने कभी भी ऐसा कुछ भी नहीं किया कि मैं इस चीज़ के ऊपर बड़ा वो देखो मेरा घर, मैं ये फ़लानी जगह से लाया हूँ, ये मैं फ़लानी जगह से लाया हूँ, तो मुझे नहीं अच्छा लगता यार ये कि मैं बताऊँ अपनी सारी घर का टूर दूँ, क्योंकि उससे होता क्या है कि जो दूसरे लोग हैं ना, जो बेचारे अब मुआशरे में बहुत हमारे आपको पता है टफ कंडीशंस हैं, तो वो बेचारे वो बेचारे उन चीज़ों को देख के फिर वो फ़ील करते हैं कि यार ये देखो इनके पास तो इतना है और हमारा देखो इतना मुश्किल से गुज़ारा हो रहा है।
हाँ। हम्म। हाँ। I know. हाँ, फ्रस्ट्रेशन है, वो और फ्रस्ट्रेटेड बनाते हैं। हाँ।
तो ये वो फ़ील भी लोगों को नहीं कराना चाहिए।
पता है ये भी कहा गया है कि अगर आपके पास है तो आप उसको अपने ऊपर खर्च करें, लेकिन दूसरों को ना बताएँ कि आप प्रिविलेज्ड हैं इस तरह से, आप दिखाएँ नहीं क्योंकि उनकी जो अ, कमी है वो और ज़्यादा होने लगेगी।
दूसरों को ना बताएँ। ये बात मुझे अब जो मैं आपको बताऊँ, ये बात मुझे अब समझ आना शुरू हुई है, वरना पहले मुझे नहीं इस चीज़ की समझ थी।
हाँ।
जो जब मेरी शादी भी हुई थी तो 11-12 हम लोगों ने इवेंट्स किए थे, लेकिन अगर मैं सोचता हूँ कि आज और इस इकोनॉमिकल कंडीशन जो आज चल रही है, अगर आज मेरी शादी हो म हो नहीं <laughs> अगर अगर होती तो शायद मैं इतने फंक्शंस नहीं करता, क्योंकि अब खुद भी मुझे समझ आना शुरू हुआ है।
हुँ। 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 होती। हाँ। हाँ।
चीज़ें आपको वक़्त के साथ-साथ समझ आती हैं कि यार अच्छा उस टाइम पे क्योंकि हम थोड़े बच्चे भी थे, 25-26 साल का मैं था, मैं मेरी एक अलग मेरी सोच थी, मैं सोचता था कि यार शादी मैंने जो है ना वो भरपूर करनी है।
हुँ। हुँ। वर्ज़ हाँ।
लेकिन आज के ज़माने में अगर मैं अब अब अगर जो मैं जिस पॉइंट पे हूँ, अब अगर मेरी शादी होती तो मैं उतने पैसे नहीं स्पेंड करता।
हुँ, हुँ।
मैं सोचता कि यार मैं एक नॉर्मल अपनी शादी कर लेता हूँ, बाकी में मैं किसी गरीब किसी 10 बच्चियों की शादी करा देता हूँ।
राइट। कुछ और।
तो आज मैं इस चीज़ को सोचता हूँ कि यार थोड़ा-सा चलो खैर इमेच्योरिटी थी, इंसान वक़्त के साथ-साथ सीखता है।
जी, जी, बिल्कुल सही। हाँ। बट ख़ैर वो इंसान अल्लाह ताला ने आप अ, देखें उससे भी कुछ ना कुछ लर्निंग निकली।
लर्निंग निकली।
र हाँ।
हाँ, वो मैं वो मैं ये बता रहा था कि जब हमने घर बनाया था तो माशाअल्लाह हमने लि- लिखवाना था।
हुँ।
हमने सोचा हुआ था कि अब्बू हम उसको ऐसे लिखवाएंगे कि एल पीछे से लाइट हो या कुछ हो अगर।
हुँ।
तो 2 महीने हो गए, ढाई महीने हो गए, अम्मी भी बोल रही थी अब्बू को कि भाई माशाअल्लाह का साइन लगवा दो, माशाअल्लाह का साइन लगवा दो। कभी क्या होता था कि अब्बू ने एक डिज़ाइन पे भेजा, मुझे पसंद नहीं आया, जुनैद को पसंद नहीं आया, मेरे भाई को, अम्मी को पसंद नहीं आया, तो उसमें वो डिले होता गया।
हाँ।
तो जब घर का धमाका हुआ ना, उससे एक दिन पहले, सिर्फ एक दिन पहले हमने घर का जो वो जिसको आप क्या कहते हैं प्लेट, उस पे प्लेट पे हमने लिखवाया था नेम, हमने लिख-, लिखवाया था बट हाउस, हमारा जो घर का नाम था बट हाउस और फलान फलाना एड्रेस।
हुँ। हुँ, नेम प्लेट। हाँ।
जिस दिन हमने ये लगाया है ना, उसके अगले दिन ब्लास्ट हो गया। माशाल्लाह नहीं लिखा हुआ था उस वक्त, माशाल्लाह का साइन बनने गया हुआ था, सिर्फ हमने अपने नाम लगाया बट हाउस वहाँ पे लिख के, और अगले दिन ब्लास्ट हो गया।
हाँ, हुँ।
कनेक्शन हो सकता, ये सारी चीज़ें बाद में आती हैं, बंदा सोचता है ये वो क्या होता है क्या नहीं होता है।
बट you never know आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। हाँ, हाँ।
तो फिर वो ब्लास्ट हो गया और वो, आ, सब कुछ वो नंबर प्लेट नहीं टूटी, लेकिन <laughs> नंबर प्लेट कह रहा हूँ, सॉरी नेम प्लेट, इतना घर में वो धमाका, शीशे टूट गए सारी, वो नेम प्लेट ऐसे खड़ी हुई हूँ क्यों।
नेम प्लेट। वो वहीं की वहीं रही। <laughs> अल्लाह करे वो हमेशा ऐसी खड़ी रहे और अब I am sure माशाअल्लाह लिख दिया गया होगा।
<laughs> अल्लाह इंशाअल्लाह। अब तो, अब तो जैसे ही सही करके मैंने फ़ौरन लगाया यार अब्बू माशाअल्लाह, अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए।
<laughs> थैंक यू मुनीब, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, मुझे लगा ही नहीं कि मैंने शो किया आज।
लाइकवाइज, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच।
ये बता दें कि आप होस्ट कब कर रहे हैं शो?
अब सीनियर्स जगह नहीं देते तो हम कहाँ से <laughs>
सीनियर्स तो जगह देने को तैयार हैं, जूनियर्स करते ही नहीं है, क्या करें?
यार ये जो सीनियर्स है ना, ये सारे स्लॉट्स तो इन्हीं को मिल जाते हैं, फिर हम लोग ड्रामे ही रह जाते हैं हमारे पास।
<laughs>
<laughs> नहीं, इंशाअल्लाह ताला ज़रूर ज़रूर करूँगा इंशाअल्लाह, डेफिनेटली।
भाई आप जब मेरे मॉर्निंग शो में आए थे, मैं आज से कोई आपकी जितने पहले की भी बात होगी, लेकिन आ, हमने आपको देखा और आप आ, मेरी सारी टीम ने कहा बॉस आपकी तो नौकरी गई।
आपकी की नहीं जाती, किसी की जाए ना जाए, आपकी बिल्कुल नहीं जाती।
क्यों है, क्यों नहीं जाती है?
यार आप माशाअल्लाह इतना अच्छा, आप इतना अच्छा आप शो कर,
आप लोग इतने बेहतर काम कर रहे हैं, अब आ, अब हम तो पीछे हो गए।
आप इतना अच्छा करती हैं शो। मैं आपने मतलब समझे दो तीन हमारे पास मॉर्निंग शो की होस्ट हैं जिनको हम फॉलो करते हैं।
अब यार ये आप कर्टसी कर रहे हैं, ये वही वाली बात हुई कि मैं तो, हाँ अच्छा।
यार सीरियस बोल रहा हूँ, दिल से बोल रहा हूँ। ये दो तीन चार हमारे पास ऐसे नाम हैं होस्टिंग के अंदर जिनको मतलब कि जिनको मतलब पूरे पूरा पाकिस्तान, पूरे पाकिस्तान के बाद जहाँ भी लोग मॉर्निंग शोज देखते हैं वो आप लोगों के फ़ैन हैं भाई।
लेकिन मुनीब से मेरी मुलाकात जो हुई, मैं फ़ैन की बात नहीं करी, मैं इसलिए फ़ैन बनी, मैंने इनका काम जो तो जो देखा है वो देखा है, लेकिन vibe very positive vibe and a very intelligent man, तो मुझे ये आप में बहुत अच्छा लगा।
Thank you, बहुत शुक्रिया, thank you so much.
प्लस बहुत ही फैमिली ओरिएंटेड, और आपसे बात ना करके मुझे लगा कि यार ये मैं जब हमारा कोई अच्छा खासा टाइम एक दूसरे के साथ गुजरा उस ट्रैवलिंग में, तो मैं बाद में ये सोचती रही कि आप इस बिज़नेस से हैं भी या नहीं।
Show business से?
हाँ, हालांकि अपने अपने प्रोफेशन को गलत नहीं कहना चाहिए, बट हम एक दूसरे से बहुत फेक होते हैं, तो मुझे आप बहुत जेन्युइन लगे और आप लगे ये तो ये तो मेरा तो मैं कभी भी बात कर सकती हूँ इस बंदे से।
हाँ हाँ ऐसे ये मैं आप एक मैं आपके बात बताऊं, ये मेरी बेगम जो है ना वो मुझे अभी ये बोल रही होती है कि मुनीब तुम ना इतने ज़्यादा वो हो जाते हो, थोड़ा सा अपना वो रखा करो कि थोड़ा कम बोला करो, थोड़ा ये।
हाँ। हाँ। हाँ।
मैं यार ऐमन मैं ट्राई करता हूँ, बहुत ट्राई करता हूँ मैं, लेकिन पता नहीं क्या मसला है मेरे साथ।
हाँ।
मतलब मैं बहुत सी चीज़ों में क्या होता है कि हम इस चीज़ का थोड़ा सा इशू भी होता है कि आप बहुत ज़्यादा कहीं पे जाके फ्री हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा कॉमेडी करना स्टार्ट हो जाते हैं, हंसना हंसना मस, मस्तियाँ स्टार्ट कर देते हैं, तो फिर आ, ये होता है थोड़ा सा कि आपको फिर लोग बोलते हैं अच्छा यार ये तो हर वक्त यही रहता है।
हाँ। नहीं, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि हम दोनों ने उस सारी कचहरी में जो है वो सिर्फ ये बात की कि पैसे कैसे बना सकते हैं।
लेकिन ये कि बस <laughs> पैसे <laughs> हाँ ये पाकिस्तानियों का जो है ना सबसे फेवरेट काम है, करोड़ों रुपए की बात करके उठेंगे, दस करोड़ पंद्रह करोड़ करोड़ों रुपए की बातें करेंगे और उसके बाद फिर <laughs> उसमें कॉल करेंगे, dear customer your remaining account balance is less than rupees ten.
<laughs> अच्छा ये भी कर, ये यही ना इस इस बिजनेस का ही सबसे फेवरेट टॉपिक है। <laughs> और दो मिनट में ख्वाब बना लेंगे। अच्छा ये भी ये भी ये भी, but <laughs>
<laughs> Thank you, thank you for inviting me, it was pleasure.
thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया Muneeb, and all the best.
Thank you, thank you, thank you so much.
I am sure आपका फ्यूचर बहुत अच्छा है।
आप दुआ करें बस।
Thank you so much, thank you.
Thank you.